Morning guys. सो आज का जो हम लोग का लेक्चर है इसमें हम लोग यूनिट टू का जो चैप्टर फोर है जो लास्ट टाइम हम लोगों का कंप्लीट नहीं हुआ था वो करेंगे। Let's start. So as you can see कि हम लोग के पास यूनिट टू का ये लास्ट पार्ट है, jurisdiction in cyber world. Jurisdiction का मतलब क्या है कि uh, जो भी ऑफिसर्स है उनका लिमिट, उनका अथॉरिटी कहाँ तक है। अब जब अगर हम लोग फिजिकल वर्ल्ड की बात करते हैं वो टाइम पे तो बहुत सिंपल होता है टू डिफाइन द जुरिस्डिक्शन कि जैसे एक पुलिस स्टेशन है उसका जुरिस्डिक्शन है अंधेरी ईस्ट और उसमें भी कोई एक स्पेसिफिक एरिया तक होगा। कोई दूसरा पुलिस स्टेशन है जिसका जुरिस्डिक्शन वेस्ट एरिया होगा और उसमें भी कोई एक स्पेसिफिक वेस्ट में भी कोई स्पेसिफिक एरिया तक होगा। सेम वे सब जगह पे भी वैसे ही चल सकता है। जब अगर हम लोग साइबर वर्ल्ड में अगर जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे जुरिस्डिक्शन डिफाइन करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि फिजिकल वर्ल्ड में I can say कि आपने बहुत बार ये प्रॉब्लम फेस किया रहेगा कि सपोज़ अगर मोबाइल चोरी हुआ, वॉलेट चोरी हो गया और अगर मैं कहीं पुलिस स्टेशन में अगर कंप्लेन लिखाने जा रहा हूँ, सो सबसे पहले तो they will ask कि ओके एग्जैक्टली कहाँ से हुआ है। तो अगर मैं बोलूँगा कि चलो ये ये एक्स वाई जी स्टेशन के पास हुआ है, so they will like okay so go to that station के पास जो पुलिस स्टेशन है वो वहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। समटाइम then हम लोग वहाँ पे जाएंगे तो they will say कि ओके वेयर you stay, कहाँ से स्टार्ट हुआ था, वहाँ पे जाके करना पड़ेगा। सो, बहुत बार police use to sometimes avoid taking up some cases just to save the time, या फिर उनको वो केस में पड़ना नहीं है। <clears throat> ये बहुत बार होता है uh, और जब ऐसे कोई केसेस के लिए अगर हम लोग जाते हैं तब तो बहुत बार ही होता है। सो, इसके लिए हम लोग यहाँ पे डिफाइन करेंगे कि जैसे फिजिकल क्राइम के लिए हम लोग अगर बोलते हैं कि यहाँ पे ये पुलिस स्टेशन का जुरिस्डिक्शन होगा, यहाँ पे ये पुलिस स्टेशन का जुरिस्डिक्शन होगा, वो फिजिकल क्राइम के लिए तो वैलिड होता है, लेकिन वर्चुअल क्राइम जो होते हैं वहाँ पे आप ऐसे जुरिस्डिक्शन नहीं बता सकते। तो वो यहाँ पे दिया है क्योंकि वर्चुअल क्राइम में जो क्राइम हुआ है वो इंडिया से हुआ है या इंडिया के बाहर से हुआ है, ये भी हम लोगों को नहीं पता है। तो इसके लिए आप देखो कि हम लोग यहाँ पे जुरिस्डिक्शन जो है उसको अलग वे में रिप्रेजेंट करते हैं compare to the jurisdiction which is defined in physical world. So internet causes the disappearance of physical boundary. मतलब अगर मैं आके सिर्फ आपके पास केस लिखा सकता हूँ तो पुलिस ये नहीं बोलेगा कि ओके आपके ऊपर आपके साथ अगर कोई फ्रॉड या चीटिंग हुआ है वर्चुअल वे में तो वो ये स्पेसिफिक लोकेशन पे हुआ है या ये स्पेसिफिक लोकेशन पे हुआ है, because हम लोगों को भी नहीं पता है कि जिसने ये क्राइम किया है उसने एग्जैक्टली कौन सी लोकेशन से किया है। सो यहाँ पे क्या बोला है, the internet community has created for itself one of the most debated question, that is the jurisdiction. Which courts would have jurisdiction adjudicated a dispute between parties. So यहाँ पे देखो क्या बोला अभी, questioning the jurisdiction and validity of a present law of jurisdiction. मतलब जब आप नॉर्मल फिजिकल क्राइम्स की बात करते हो तो वो टाइम पे तो ये जुरिस्डिक्शन और उसके रिलेटेड जो भी रूल्स बना है वो प्रॉपर है, लेकिन अगर हम लोग वर्चुअल वर्ल्ड की बात करेंगे सो वहाँ पे कहीं ना कहीं ये मैच नहीं करता है। गेटिंग। सो यहाँ पे आपको क्या बोला है, आईटी, क्या बोला है, IT the legal community has challenge the present law at global level based on following grounds. सबसे पहले क्या है, risk of website facing litigation in foreign land. अब बहुत बार ऐसे होगा कि आ, कोई इंडियन वेबसाइट है जिसके ऊपर sometimes they try to prove कि ओके आपने जो कंटेंट ऐड किए हैं या जो पॉलिसीज फॉलो कर रहे हो वो प्रॉपर नहीं है, ऐसा बहुत बार होता है। और कभी-कभी जो फॉरेन लॉ है वो करेक्ट भी होता है, कभी-कभी वो ज़्यादा हार्श भी होता है टुवर्ड्स अस, सो that उनके बिजनेस ज़्यादा ग्रो कर सके। तो ये दोनों वे में हम लोग पॉइंट्स रख सकते हैं। देन नेक्स्ट क्या बोला है, inconsistent and harsh decision of court on applicability of the law of jurisdiction. Then next क्या बोला है, this two grounds are related to each other. Like first क्या बोला है, inconsistent and harsh decision of a court बराबर है, बहुत बार ये होता है। और जितना जितना क्विक डिसीजंस आपको बाहर के सर्टेन कंट्री में मिलेगा उतना क्विक डिसीजन इंडिया में नहीं मिलता है। एंड uh, वो वो ज़्यादा इतना uh, मतलब जितना डीले यहाँ पे होता है उतना डीले भी नहीं होता है, तो बहुत क्विक डिसीजन आता है। सो अगर इंडिया से अगर कोई है तो समटाइम्स they find कि ओके बहुत क्विक डिसीजन हो गया, डिसीजन इनकन्सिस्टेंट था, जैसे इंडिया में हम लोग पैटर्न फॉलो करते वैसा नहीं हुआ, है ना, ये ये प्रॉब्लम होता है। सो, यहाँ पे क्या बोला है, present law of jurisdiction validity and relevance with respect to internet are attacked on the ground of hardship for websites which are exposed to litigation. तो सर्टन अगर वेबसाइट्स है जो बेसिकली क्या है वो सर्टन कंटेंट उस पर प्रॉपर नहीं है या वो वेबसाइट्स करेक्ट नहीं है। सो, क्या होता है कि वैसे वेबसाइट्स को हम लोग अटैक करते हैं और वो वेबसाइट्स जहाँ से अभी मेनली होस्ट हुआ है वहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे ना ये सारी चीज़ें, तो उनके ऊपर कहीं ना कहीं ये आता है। अब उसके आगे क्या बोला, it is important to understand internet gives a platform to reach every customer on the map. Internet reaches everywhere, anywhere, from everywhere. Now global nature of internet invites consumers to foreign courts और help them to comply with the lo- local laws of different countries which they wish to attract. So सबसे इम्पोर्टेंट, अब फेसबुक वर्ल्ड वाइड बहुत सारे कंट्री में आपको मिलेगा, वो चलता है, लेकिन जो कंट्री में सपोज अगर वो अ, अ, बहुत सारे कंट्री में चलता है, लेकिन जब वो इंडिया में आएगा तो इंडिया के जो सर्टन लेजिस्लेटिव रूल्स रहेंगे, लॉ रहेंगे, वो फॉलो करना ही पड़ेगा। गेटिंग। और दूसरी बात कि अगर यहाँ पे ये गवर्नमेंट के साथ अगर फेसबुक का कुछ डिस्प्यूट होता है ना, तो we have a dispute settlement mechanism, और वो डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म हम लोगों को मिलता है जो हम लोगों ने डब्ल्यू टी ओ पढ़ा था। डब्ल्यू टी ओ के अंदर हम लोग के पास ट्रिप्स नाम का अग्रीमेंट है और उसके साथ डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म है। तो अगर ऐसा कुछ अगर प्रॉब्लम हुआ तो हम लोग वहाँ पे जाएँगे। सो, बहुत बार आपने सुना रहेगा कि यूएस जो है वो डब्ल्यू टी ओ में गया अगेंस्ट इंडिया। तो उसका मतलब रहता है कि जब कंट्री से कंट्री का कुछ डिस्प्यूट होता है तो वो इंटरनेशनल अथॉरिटी के पास जाते हैं हम लोग। वो टाइम पे यहाँ के जो कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, उनका उनका कुछ नहीं चलेगा। सो फाइनली डब्ल्यूटीओ ने जो अगर कुछ डिसीजन दिए वो मानने ही पड़ेंगे। सो यहाँ पे वही बताया कि जब अगर इंटरनेट आप इंटरनेट पे एक वेबसाइट अगर मल्टीपल कंट्रीज अगर आप उसको प्रोवाइड कर सकते हैं उसका एक्सेस, तो सेम पॉइंट ऑफ टाइम पे ये वेबसाइट जो आपने बहुत सारे लोकेशन पे प्रोवाइड की है ना, वो वो सारे वेबसाइट्स बेसिकली मतलब वो सारे कंट्री पे जब आप इसको प्रोवाइड कर रहे हैं ये वेबसाइट के उनको एक्सेसिबल बना रहे हैं, तो उसके साथ में आपको ये भी देखना पड़ेगा कि वो कंट्री स्पेसिफिक रूल्स या लॉ क्या है, क्योंकि वो कंट्री स्पेसिफिक कुछ रूल या लॉ आपका वेबसाइट अगर फॉलो नहीं कर रहा है तो वो कंट्री क्या करेगा, वो वहाँ से वो वेबसाइट को बैन करेगा प्लस उसके ऊपर केस करेगा। ठीक है, सो ये मेन प्रॉब्लम है। देखो local law of different countries which they wish to attract, है ना, ये होता है। Jurisdiction, jurisdictional invitation from foreign courts depends upon intent. Intent मतलब intention and the activities of the website. The grievances website could have, grievances मतलब क्या प्रॉब्लम है, बराबर है, what is the current situation, what is the problem basically going on. तो अब वे ये वेबसाइट का ग्रीवांसेस या प्रॉब्लम क्या है, that could have to face litigation, मतलब ये लीगल केस आपको फेस करना पड़ेगा। अ, कहीं पे भी ये हो सकता है, कोई भी प्लेस पे हो सकता है। और वहाँ पे ये भी होगा कि बहुत बार ऐसा होगा कि हम लोगों ने जो, अ, अ, कहीं ना कहीं कोई वेबसाइट बनाया वो कोई ना कोई ग्लोबल जुरिस्डिक्शन में आ रहा है, बराबर है, और या फिर कोई कंट्री के जुरिस्डिक्शन में आ रहा है, तो वहाँ पे के कुछ रूल हम लोगों ने फॉलो नहीं किए या हम लोगों को पता ही नहीं थे, एंड, uh, उसकी वजह से प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ। तो इसके लिए आप देखो कि अगर, uh, फेसबुक जैसा या गूगल जैसा अगर कोई, uh, uh, कंपनी है ना, तो वो बेसिकली क्या करते हैं पता है, वो सबसे पहले देखेंगे कि, अ, हम लोग, अ, अ, स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं, और अगर हम लोग कोई दूसरे कंट्री में जा रहे हैं ना, तो वहाँ के जो लोकल, अ, रहेंगे उनको हायर करेंगे वो, बराबर है, और उनको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी देंगे वहाँ का सर्वर, वहाँ का प्रोसीजर हैंडल करने का, जिससे वहाँ के जो लोग हैं उनको क्लियर आइडिया होगा ही वहाँ के जो रूल्स है, लॉ है उसके बारे में। सो ये जो प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना पड़ रहा है वो उनको फेस नहीं करना पड़ेगा। That is the main purpose. Okay, so यहाँ पे वही दिया आपको। Then next अगर आप देखेंगे तो क्या बोला है, coming to a second ground of inconsistency in the application of a present law, मतलब प्रॉपर नहीं है अभी का जो रूल है, अभी का जो लॉ है उसमें कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है, वो हम लोग बताने की ट्राई कर रहे हैं। वो क्या है, it is important first to know Indian laws of jurisdiction and the decision of the court in US on the jurisdiction over internet. <clears throat> आप देखो कि यूएस में जो रूल्स है वो कहीं ना कहीं अलग है और इंडियन जुरिस्डिक्शन का जो रूल है वो अलग है। तो क्या है, दोनों मैच नहीं करते, बराबर है। और आप अगर देखेंगे कि डब्ल्यूटीओ या इंटरनेशनल जो बॉडीज़ होते हैं उनके जो रूल रहते हैं ना वो बहुत बार स्टैंडर्ड या मैच होते रहते हैं विथ this US और यूरोपियन लॉ। ओके, सो यहाँ पे देखो क्या बोला, it is important to have a journey to the courts in US as Indian judiciary is yet to confronted with the issue of internet jurisdiction. And यही हम लोग को बता रहे हैं, जैसे हम लोगों ने बहुत सारे जो रूल या लॉ है वो इंडिया में जब ये टेक्नोलॉजी स्पेसिफिक बना है या Cyber Law बनाया हम लोगों ने, तो वो हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो बोरो की है from US, UK, like that. So अब जो चीज़ें हम लोगों ने वहाँ से बोरो की है वो हम लोग हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, वो वो सेम आई मीन जब यहाँ पे अगर कुछ रूल बनाना है तो हम लोगों ने वहाँ के लॉ देखे, उसको समझा और कुछ चीज़ें उसी में से हम लोगों ने बोरो करके इंडिया में जो Cyber Law बनाया ना उसके अंदर हम लोगों ने रखे। तो जब अगर कहीं पे कुछ इशू भी अगर आता है ना तो आपको देखना है कि हम लोगों को जुरिस्डिक्शन का इशू आ रहा है with respect to virtual crime या with respect to cyber law, तो आप वहाँ पे जाके देखो कि यूएस में या यूरोपियन कंट्री में जहाँ पे ये ये ऐसे केसेस जो है वो बहुत प्रॉपरली चल रहा है, वहाँ पे उनके पास जो जुरिस्डिक्शन स्पेसिफिक क्या प्रोविजंस है, बराबर है, क्या लॉ है, तो कहीं ना कहीं आपको पता चलेगा कि आपका मिस्टेक कहाँ पे है और उसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। Because आज के टाइम पे वो मेन प्रॉब्लम होता है। आप साइबर केस में भी कहीं पे अगर जाएँगे ना तो बहुत बार क्या होता है कि जो पुलिस ऑफिसर है उसको अगर केस समझ में नहीं आता है या फिर उसको लगता है कि ओके ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस है, मुझे ये केस नहीं लेना है, तो वो क्या करेंगे, they will just for avoiding purpose they will say कि ओके ये हम लोग के जुरिस्डिक्शन में नहीं आता है। और अब जो नॉर्मल सिटीज़न है उनको तो पता नहीं है, बराबर है। तो सर्टन चीज़ें जो है ना ये हम लोग यहाँ पे बताने की ट्राई कर रहे हैं कि आप अगर जैसे यूएस में है जहाँ पे सक्सेसफुली उन्होंने अप्लाई किया हुआ है या फर्स्ट टाइम उनको भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम आया था और उसको उन्होंने वापस मॉडिफाई किए, तो ऐसे ही सर्टन मॉडिफिकेशन अगर हम लोग भी डालेंगे तो आपको इसका और क्लियर पिक्चर मिलेगा। सो यहाँ पे आपको क्या बोला है देखो, civil law jurisdiction in India, civil law. अब सिविल एंड क्रिमिनल लॉ दो टाइप के लॉ होते हैं। सिविल लॉ मतलब एक नॉर्मल कुछ क्राइम है, टैक्स चोरी हो गया, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स है, फैमिली के कुछ डिस्प्यूट्स है, ये सब सिविल लॉ में आएँगे। और क्रिमिनल मतलब एक्चुअल क्रिमिनल केसेस आएँगे जो बहुत ज़्यादा हम लोग बोलते हैं सीरियस नेचर के होते हैं। सो यहाँ पे आपको क्या बोला है, अ, अ, जो आपका जुरिस्डिक्शन है सिविल कोर्ट का वो क्लासीफाई किस में होता है, तीन टाइप में, pecuniary, subject matter and territorial. ठीक है, तीन टाइप है। अब तीनों टाइप हम लोग वन बाय वन समझते हैं।
फर्स्ट में क्या बोला है, पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन इम्प्लाइज, देखो क्या बोला है, this jurisdiction implies jurisdiction based on monetary limits. मतलब मैं बोलूँगा कि ओके, आपका अगर झगड़ा अगर इतने इतने लाख का है, जैसे अगर बिजनेस डिस्प्यूट हुआ है, तो फर्स्ट जो होता है ना उसमें हम लोग बोलेंगे कि ओके अगर आपका जो डिस्प्यूट है बिजनेस डिस्प्यूट वो अगर पाँच लाख तक का ही है then you go to high court, और अगर पाँच करोड़ से ज़्यादा का है, पचास करोड़ का या सौ करोड़ का है, तो वो टाइम पे आप कोई दूसरे कोर्ट में जाएंगे। सो यहाँ पे वही दिया है, देखो अगर पाँच लाख तक का वैल्यू है जो आपको डिस्प्यूट फाइल करना है in Mumbai, you would have to file in Mumbai high court, and अगर पाँच लाख से कम का है तो वो टाइम पे हम लोग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पे जाएंगे। सो मतलब पाँच लाख के ऊपर का भी वो पचास लाख हो, पाँच करोड़ हो, पचास करोड़ हो या पाँच सौ करोड़ हो, आपको कहाँ पे जाना है, हाई कोर्ट में ही जाना है। और पाँच लाख से छोटा अगर है तो हम लोग कहाँ पे जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पे जाएंगे। सो ये जुरिस्डिक्शन वापस चेंज हो गया। कौन से बेसिस पे हम लोगों ने चेंज किया, बेस्ड ऑन कि आपका डिस्प्यूट क्या अमाउंट का है। Then next में हम लोग क्या बता रहे हैं, सब्जेक्ट मैटर। अब ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, कि लाइक, uh, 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 कहाँ पे किसका सब्जेक्ट है, क्या सब्जेक्ट है, uh, कौन से सब्जेक्ट के बेसिस पे डिस्प्यूट है, तो कहाँ पे हम लोग फाइल करेंगे। सो देखो यहाँ पे क्या बोला है, jurisdiction for certain subjects has been exclusively vested in a particular court. For example a petition for winding up of a company, मतलब आपको यहाँ से कंपनी बंद करके जाना है तो वो टाइम पे आपको यहाँ से परमिशन लेना पड़ेगा। एंड uh, ऐसे ही कोई कंपनी बंद करके नहीं जा सकता। It might possible ना कि आपने कोई अपने uh, जो ड्यूज़ है वो क्लियर नहीं किए, आपके uh, जो एम्प्लॉय है उनका सैलरी क्लियर किया है कि नहीं, सैलरी दे दिया है तो उसके साथ में आपने uh, उनका जो पीएफ और ये सब जो uh, उनको बोला था वो सब मिला है कि नहीं, और आपने कंपनी बंद करने के पहले अपने सारे एम्प्लॉयज़ को एक ड्यूरेशन बोला था कि नहीं, कि ओके ये एक जो हम लोग बोलते हैं ना कि हम लोगों ने उनको ऑलरेडी एडवांस में बोल दिया था कि this is your time duration, इसके बाद में हम लोग जो है वो अपना कंपनी को बंद कर रहे हैं। सो ये सब आएगा। और थर्ड जो आता है वो टेरिटोरियल वाला आता है, तो ये टेरिटोरियल वाला तो हम लोग को पता है, बराबर है। So territorial jurisdiction is for the purpose of the issue on hand. Territorial jurisdiction is subject to, अब देखो क्या बोला है, कभी-कभी ऐसे पिक्यूनरी लिमिट्स के ऊपर भी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन आता है और सब्जेक्ट मैटर के ऊपर भी आता है।
है ना। So territorial jurisdiction is subject to, सबसे पहले क्या है आपका मॉनिटरी लिमिट क्या है और उसके साथ सब्जेक्ट मैटर क्या है, ये दोनों को कंबाइन करके हम लोग टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन डिफाइन करते हैं। मतलब बहुत बार ये होगा कि ओके टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन मतलब एग्जैक्टली कौन से कोर्ट में मैं केस फाइल करूँ, उसके लिए हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, आपका सब्जेक्ट मैटर क्या है, कंपनी बंद करना है, ओके, और उसके साथ में हम लोग दूसरा देखेंगे कि ओके कंपनी बंद करना है प्लस आपको प्लस उसके साथ में आपको आ, कुछ ड्यूज सेटल करना है, क्या कुछ डिस्प्यूट सेटल करना है। सपोज वो पाँच करोड़ का है तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ओके तो मॉनिटरी लिमिट क्या हो गया, पाँच करोड़ का हो गया। तो सब्जेक्ट मैटर और मॉनिटरी लिमिट ये दोनों को ध्यान में रखते हुए हम लोग बोलेंगे कि okay at this place, at this place you are going to file a case. So ये यहाँ पे हो सकता है। अब देखो नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्या बोला, as per the PC civil procedure code, एक केस एक सूट आप कहाँ पे फाइल कर सकते हैं, immovable property is needed to be instituted in a court within whose jurisdiction the property is situated. मतलब अगर सब जो प्रॉपर्टी रिलेटेड घर को लेके झगड़ा है आ, या कोई एक ज़मीन को लेके झगड़ा है, that is immovable, बराबर है, वो रहेगा तो वहाँ पे ही, तो वो जो कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आता है, जो कोर्ट के बाउंड्री में आता है, वहाँ पे ही हम लोग केस फाइल करेंगे। सेक्शन 16 ऑफ सीपीसी क्या बता रहा है, section 16 of CPC, suit for compensation for wrong to immovable properties held by the defendant. Compensation मांग रहे हैं कि आपने उसका प्रॉपर्टी उसकी कंपनी पे या तो आपने ज़बरदस्ती कब्जा किया, तोड़ा, जो भी कुछ है, तो वो टाइम पे हम लोग क्या करेंगे, वो जो डिफेंडेंट है <clears throat> वो डिफेंडेंट के साइड से हम लोग अगर केस फाइल कर रहे हैं, डिफेंडेंट मतलब जिसके ऊपर हुआ है ये केस, कि अगर वो बोल रहा है कि ओके आ, आ, मैं अगर बोल रहा हूँ कि एक्स वाई जी पर्सन जो है आ, उसने मेरा घर तोड़ दिया या ज़बरदस्ती मेरे फैमिली को घर बाहर निकाल के अभी वो वहाँ पे घर पे रह रहा है, या ऐसा कुछ भी हो सकता है। सो यहाँ पे क्या बोला है, compensation for wrong to immovable property. कुछ तो आपने ये प्रॉपर्टी के साथ में चीटिंग किया है, आपने किसी दूसरे को बेच दिया, तो वो किसने, किसके ऊपर आप एलिगेशन लगा रहे हैं, तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि जिसके ऊपर आप एलिगेशन लगा रहे हैं, क्योंकि जब तक वो प्रूव नहीं होते वो एलिगेशन ही रहेंगे। तो वो पर्सन जिसके ऊपर आप लगा रहे हैं उसका कैपेसिटी है क्या कि आप जितना कंपेंसेशन मांग रहे हैं वो उतना दे पाता है, ये भी देखना है आपको। Where a relief is obtained from this, uh, uh, such law can be filed in a court having jurisdiction over a place where the property is situated. Where defendant resides or carries a business or a personally work for a gain where the immovable property is situated within the jurisdiction of different courts. तो सबसे पहले क्या बोला है, कभी-कभी ऐसा होगा कि, अ, जो पर्सन ने आपके साथ चीटिंग किया है, तो हम लोग, अ, यहाँ पे ये बता रहे हैं कि कभी-कभी कंफ्यूजन क्या होगा, मैं केस वहाँ पे फाइल करूँगा जहाँ पे मेरा प्रॉपर्टी इसने, अ, चीटिंग से किसी दूसरे को बेच दिया, या फिर मैं वहाँ पे फाइल करूँगा जहाँ पे इसका खुद का स्टेट एजेंसी है। तो ये दोनों अलग-अलग प्लेस पे है। सपोज, अ, मेरा जो प्रॉपर्टी इसने बेच दिया मुझे पूछे बिना, वो मुंबई में, और ये पर्सन जो रहता है वो, अ, सपोज रहता है पूना में, तो क्या हो गया, जुरिस्डिक्शन, कोर्ट का जुरिस्डिक्शन जो है वो चेंज हो गया। तो अब यहाँ पे हम लोगों को ये देखना है कि जो, जो डिफेंडेंट है वो कहाँ रहता है या वो अपना बिजनेस कहाँ से कर रहा है, है ना। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी जो है वो अभी अलग-अलग कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आएगा। क्यों अलग-अलग कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आएगा? क्योंकि, अ, जिसने फ्रॉड किया है प्रॉपर्टी पे उस अलग रहता है और उसका बिजनेस सपोज चलता है दिल्ली में और उसने प्रॉपर्टी बेचा है मुंबई में। तो मैं, मैं बोलूँगा कि ओके, सो अब क्या होगा कि सपोज, अ, यहाँ पे तीन को-, कोर्ट के जुरिस्डिक्शन लगेंगे। वो पुणे में रहता है तो वो मुंबई में प्रॉपर्टी बेच दिया बिना पूछे तो मुंबई एंड, अ, दिल्ली में बिजनेस कर रहा है, मतलब दिल्ली का में ही उसका एस्टेट एजेंट का मेन बिजनेस था जिसके बेस के ऊपर उसने मुंबई में प्रॉपर्टी बेचा। तो क्या हो गया, अभी डिफरेंट कोर्ट्स के जुरिस्डिक्शन यहाँ पे आ गए। नेक्स्ट आपको क्या बोला है, when it is uncertain as to within which jurisdiction out of two or more courts any immovable property is situated. <coughs> कभी कभी <coughs> कभी कभी ये प्रॉब्लम <coughs> सॉरी होता है। If any of the said court satisfies that there is a ground for uncertainty, then they may adjudicate the same. So I hope, uh, this is very clear to everyone. Next आपको देखो क्या बोला है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो ध्यान से, और उसके बाद में ऊपर वाला केस जो है ना आपको इजीली समझेगा। देखो क्या बोला है, A residing in Delhi beats B in Kolkata. तो अब क्या है, ए रहता कहाँ पे, दिल्ली में, वो दोनों का झगड़ा किधर हुआ, कोलकाता में हुआ। तो बी जो है वो सबसे पहले तो ए के ऊपर केस फाइल कर सकता है कोलकाता में या दिल्ली के अंदर। दूसरा सिचुएशन क्या है, दूसरा सिचुएशन में बोल रहा है कि ए जो है वो दिल्ली में रहता है, in Delhi publishes in Kolkata statement defamatory, मतलब ए रहता तो दिल्ली में, बराबर है, जैसे एक न्यूज़पेपर या एक मैगजीन है जो दिल्ली से पब्लिश होता है, बराबर है, तो वो दिल्ली से पब्लिश होता है, लेकिन उसके अंदर कुछ स्टेटमेंट जो उन्होंने दिया दिल्ली में, लाइक, पब्लिकेशन जो हुआ वो मैगजीन का, वो कोलकाता में भी हुआ और वहाँ पे उन्होंने बी के बारे में कुछ र्यूमर्स फैलाने का ट्राई किया। जैसे आप देखो कि अभी कोलकाता में वो जो इलेक्शन कैंपेन का बहुत ज़्यादा बूमिंग चल रहा है, तो, अ, अगर मोदी गवर्नमेंट है और वहाँ पे जो, अ, अ, जो दीदी का गवर्नमेंट है, ये दोनों के बीच में कुछ डिस्प्यूट होता है या फिर कोई तो उसके बारे में ऐसा कुछ तो पब्लिश करता है वहाँ पे, तो वो क्या हो गया, डेरोगेटरी, अ, डेफेमेटरी हो गया, मतलब मानहानि का केस आने के चांस है। सो बी में मतलब अभी जिसके ऊपर, जिसके ऊपर ऐसे, अ, अ, रॉन्ग आपने र्यूमर्स फैलाया है, जिसके बारे में अफवाह फैलाया ऐसा, जिसका आपने, अ, अ, इमेज, अ, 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 खराब करने का ट्राई किया है, सो अभी हम लोग देखेंगे कि वो पर्सन जो है वो या तो कोलकाता में जहाँ पे उसके साथ ऐसा हुआ है, या फिर ये मैगजीन्स जो, अ, मेन उसका हेड ऑफिस जो है वो सपोज दिल्ली में है, तो हम लोग दिल्ली हाई कोर्ट या कोलकाता हाई कोर्ट दोनों जगह पे केस फाइल कर सकते हैं। Section 20 of CPC mentions that the subject to the limitations every suit shall be, अब देखो यहाँ पे shall लिखा है मतलब compulsory, instituted in a court within the local limit of whose jurisdiction, बराबर है। तो ये हम लोगों ने क्लियर कर दिया किसके लोकल लिमिट में आ रहा है उसका जुरिस्डिक्शन वहाँ पे इजीली अप्लाई होना चाहिए। तो अगर मैं बोल रहा हूँ कि ओके, अ, अ, ए जो है वो दिल्ली में रहता है, ठीक है, लेकिन उसने जो मैगजीन पब्लिश किया है एक, वो कोलकाता में किया है, वहाँ पे जो इलेक्शन चल रहे थे उसके लिए। तो मैगजीन कहाँ पे आया, कोलकाता में आया। पब्लिश कहाँ पे हुआ, कोलकाता में हुआ। अ, जो पर्सन के ऊपर रूमर्स लगा है वो कहाँ पे है, कोलकाता में। तो फिर जो, अ, अ, डिफेमेटरी केस फाइल होगा वो भी हम लोग कहाँ पे करेंगे, अ, कोलकाता में करेंगे। सो ये, अ, कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए ऐसा कर सकते हैं।
नेक्स्ट आपको क्या बोला है? डिफेंडेंट मतलब जिसके ऊपर केस हुआ है, या each of each of defendants where there are more than one at a time of commencement of the suit actually and voluntarily resides or carries a business or personal work for a gain. So अब ऐसे भी हो सकता है ना कि हम लोग जो केस फाइल कर रहे हैं वो एक से ज़्यादा लोगों के ऊपर फाइल कर रहे हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि देर आर थ्री पीपल जिन लोगों ने ऐसे कुछ sorry so there are three people जिन्होंने ऐसे कुछ एलिगेशन लगाया और वो तीन लोग जो है वो तीन अलग अलग लोकेशन पे रह रहे हैं। गेटिंग सो वो टाइम पे हम लोग क्या बोलेंगे कि अभी आ, मेरे साथ फ्रॉड हुआ है और वो फ्रॉड जैसे ये देखो ये कोलकाता वाला जो केस है कि आपने रूमर्स फैलाया तो सपोज कोई एक एक्स वाई जी पर्सन के खिलाफ रूमर्स फैलाया अभी, अब वो पर्सन रहता कहाँ पे है? कोलकाता में। बाकी जो लोगों ने ये पब्लिश किया है मटेरियल वो सपोज तीन लोग हैं, जिसमें से एक मुंबई में है, एक दिल्ली में है और दूसरा सपोज यहाँ पे चेन्नई में। तो अब यहाँ पे जब अगर आप देखेंगे आपके पास at a time multiple defendant है जो अलग अलग लोकेशन पे रहता है, तो वो टाइम पे अभी हम लोग कहाँ पे जाएँगे, ये भी कंफ्यूजन होता है। So any of the defendant when there are more than one at a time of commencement actually and voluntarily, आप या तो रह रहे हो या बिजनेस कर रहे हो, बराबर है। सो वो टाइम पे अगेन uh, जो जुरिस्डिक्शन डिफाइन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। लाइक ये देखो ये केस दिया है, A is a trade tradesman in Kolkata, B carries a business in Delhi. दो चीज़ें देखो, ए कोलकाता से बिलोंग कर रहा है, अपना ट्रेडिंग कहाँ पे कर रहा है वो कोलकाता में कर रहा है। बी का बिजनेस कहाँ पे है? दिल्ली में। B by his agent in Kolkata buys goods of A and request A to deliver them to East Indian Railway Company. A delivers the goods according to accordingly in Kolkata. A may sue B for the price of goods. अब क्या बोल रहा है यहाँ पे, A may sue B for price of goods, मतलब आपने मेरे साथ या तो पैसा कम दिया है या फिर जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो आपने फॉलो नहीं किया है, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। सो वो टाइम पे अभी सपोज यहाँ पे प्राइस को लेके अगर डिस्प्यूट हुआ है तो क्या बोल रहा है, ए जो है वो बी के ऊपर केस फाइल कर सकता है प्राइजेस को लेके कहाँ पे, either in Kolkata where the action, cause of action, cause of action मतलब एक्चुअली सिचुएशन जो क्रिएट हुआ, जो प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ वो कहाँ से हुआ, where the cause of action is arise, और इन दिल्ली जहाँ पे इसका मेन बिजनेस चल रहा है, बराबर है, जहाँ से वो पूरा अपना मेन बिजनेस चलाता है, तो दोनों साइड पे हो सकता है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, A resides in Shimla, B Kolkata में, सी दिल्ली में। अब A B C being together कहाँ पे थे वो तीनों, वाराणसी में थे। Now B and C make a joint promissory note payable on demand and deliver it to A, बराबर है, मतलब उन्होंने दोनों ने मिलके क्या किया, एक बिजनेस डील किया ए के साथ में, और जिसमें दोनों ने आ, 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 कोई ना कोई प्रॉब्लम किया, बराबर है। सो यहाँ पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, A may sue B and C at Varanasi, क्योंकि वहां पे प्रॉमिसरी नोट फाइल हुआ था कि हम लोग आपको एक करोड़ दो करोड़ देंगे अगेंस्ट your business या सर्विस जो भी है। नाउ तो अभी कहाँ पे बिजनेस डील कहाँ पे हुआ, कॉज ऑफ एक्शन जो है, मतलब जो मेन प्लेस जहाँ पे ये फ्रॉड हुआ वो कौन सा है, वाराणसी है। Now where cause of action arose, now he may also sue them at Kolkata, बराबर है। वाई कोलकाता? Because uh, जो बी है वो कोलकाता में रहता है, तो कोलकाता में आ सकता है, या फिर सी जो है वो दिल्ली में रहता है, तो हम लोग दिल्ली में भी केस फाइल कर सकते हैं। But each of this case if a non resident defendant objects, the suit cannot proceed without the leave of the court, बराबर है। सो यहाँ पे अभी बहुत बार क्या होगा कि आपको जो, जो जगह पे केस फाइल करना है तो दूसरे कोर्ट का परमिशन भी बहुत बार लेना पड़ता है। Non resident defendant object that suit can not be proceed without the leave of the court, कि ओके वहाँ का जो कोर्ट है वो बोलेगा कि ठीक है ये जो केस है आप जो वाराणसी का जो कोर्ट है वहाँ पे लड़ सकते हैं। I hope this is clear. Okay, will take five minutes break, then वापस कंटिन्यू करते हैं। I think ये लेक्चर एंड होने ही आया है अभी, तो ये लेक्चर एंड होगा, नया स्टार्ट करते हैं, उसके साथ हम लोग आगे। सो now next जो है ना वो that is four point three. देखो यहाँ पे हम लोगों को क्या बोला है, cause of action. So first बोल क्या वो यहाँ पे लिखा है, a cause of action means a fact which gives a person the right seek judicial relief, और we can also say that cause of action in a law is a set of facts sufficient to justify a right to sue, obtain money, property or enforcement of right against another property. So cause of action में मैं easily बता सकता हूँ कि what is the cause of action, कि क्या, क्या बेसिकली आपके साथ चीटिंग हुआ, फ्रॉड हुआ, क्या हुआ और एग्जैक्टली वो कहाँ पे हुआ है, जिसके बेस के ऊपर we can file a case, बराबर है।
So cause of action means whole bundle of material facts कि मैं बोलूँगा कि ओके हम लोगों का जैसे ऊपर हम लोगों ने एग्जाम्पल देखा कि बिजनेस डील था, वो बिजनेस डील जो है हम लोगों का साइन हुआ सपोज, अ, वाराणसी पे, और तीन लोग जो रहते हैं वो तीन अलग-अलग लोकेशन पे रहते हैं। सो हम लोग के पास कॉज ऑफ एक्शन मिला। कॉज ऑफ एक्शन क्या है? बिजनेस डील आपका साइन हुआ और उसमें फ्रॉड हुआ है, और वो फ्रॉड कहाँ पे हुआ है? वाराणसी पे हुआ है। So that is the, uh, actual fact, बराबर है। सो वहाँ पे आपको क्या बोल रहे हैं, देखो, uh, material facts which are necessary for plaintiff. Plaintiff मतलब जिसके ऊपर ये क्राइम हुआ है, जो जिसको ये प्रूव करने में थोड़ा बहुत इजी हो जाएगा कि मुझे केस फाइल करना है और मैं एग्जैक्टली वो केस फाइल कहाँ कर सकता हूँ, बराबर है, ये पॉसिबल होगा। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं हम लोग, if anything is not true और everything which is not true would give the defendant, मतलब जिसके ऊपर केस हुआ है, a right immediate judgment in his favour would constitute the cause of action. मतलब आपने अगर रॉन्ग केस फाइल कर दिया किसी के ऊपर और बाद में अगर पता चलता है कि जो जो आप प्रूव कर रहे हैं वो अगर करेक्ट नहीं है, ट्रू नहीं है, तो वो टाइम पे फिर क्या होगा, इमीडिएटली वो केस जो है वो किसके फेवर में चले जाएगा, जिसके ऊपर आपने केस किया है उसके फेवर में। Cause of action contains some circumstances, जहाँ पे हम लोग बताएँगे कि आपने कौन से कौन से जो राइट्स है, forming the infringement of rights, मतलब कौन से रूल्स आपने अगर तोड़े हैं, अ, जिसके बेस के ऊपर हम लोग बताएँगे कि okay cause of action has arise, मतलब जिसके बेस के ऊपर मैं केस कर सकता हूँ। जैसे मैं बोलूँगा कॉज ऑफ एक्शन, मतलब इन शॉर्ट मैं ये बताने की ट्राई कर रहा हूँ कि ओके ऐसा कोई सिचुएशन क्रिएट हुआ, ऐसा कोई, अ, अ, मेन चीज़ ऐसा कुछ हो गया जिसके बेस के ऊपर मैं अभी आपके ऊपर केस फाइल करूँगा। सो देखो यहाँ पे क्या बोला है, does not however comprise of every piece of evidence which is necessary to prove each fact, but it is, uh, every fact that is to be proved. वो ही बता रहे हैं, देन बहुत सिंपल है। एग्जाम्पल देखो यहाँ पे किया दिया है, the court of India have jurisdiction over foreigners based on cause of action. मतलब हम लोग कोई फॉरेनर के ऊपर केस कब फाइल कर सकते हैं, जब कॉज ऑफ एक्शन जो है वो इंडिया में हुआ है। Like a transaction, the cause of action has arise in India, say in Mumbai, wholly or in a part, the court in Mumbai would have jurisdiction whether defendant is resident of India or is a foreigner. बराबर है। सो, अगर कॉज ऑफ एक्शन कहाँ पे हुआ, मुंबई में हुआ है, मतलब वो फॉरेनर ने इंडिया में आके कुछ फ्रॉड किया है, तो वो टाइम पे उसने एग्जैक्टली फ्रॉड कहाँ पे किया है वहाँ का जुरिस्डिक्शन अप्लाई हो जाएगा। So that's how we basically define the jurisdiction. Next आपको देखो क्या बोला है, jurisdiction and IT Act 2000। There are some provisions of IT Act, uh, affects the determination of the place of jurisdiction in dispute in connection with the internet. So the cause of action. अब देखो ये तो हम लोग बोल रहे हैं कि ये फिजिकली सब चीज़ हो रहा था, तो हम लोग को पता है कि एग्जैक्टली अगर आपका जो फ्रॉड हुआ मुंबई पे हुआ या फिर दूसरा कोई फ्रॉड जो हुआ वो दिल्ली में हुआ, ऐसा हम लोग को पता है। लेकिन जब अगर हम लोग इंटरनेट की बात करेंगे ना, तो कॉज ऑफ एक्शन कहाँ से एग्जैक्टली हो रहा है वो हम लोग को नहीं पता है। जैसे मैं अपना बैंक अकाउंट यूज़ ही नहीं कर रहा था और सडनली मेरा बैंक अकाउंट जो है वो उ-, उसमें से कुछ पैसे डिडक्ट हो गए। अब ऑटोमेटिकली वो हुआ है, ऐसा तो नहीं है मैंने एक्सेस किया है मुंबई से ऑनलाइन बैंकिंग कोई कंप्यूटर से और वो टाइम पे हुआ है, नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि ऑटोमेटिक कहीं से तो हुआ है, मैंने एक्सेस ही नहीं किया है लास्ट, अ, 10 दिन से। सो, अब आप कहाँ पे प्रूव करेंगे कॉज ऑफ एक्शन? मतलब कॉज ऑफ एक्शन मतलब एक्चुअली, अ, ओके ऑनलाइन आपका बैंक अकाउंट में से पैसा गया है एंड, अ, बैंक बोल रहा है कि आपके ही थ्रू ट्रांजैक्शन हुआ है। कॉज ऑफ एक्शन क्या हो गया? Wrong transaction, that is the cause of action. अब यहाँ पे अभी आप जो प्लेस है, पार्टी है, वो कौन सा है, कहाँ पे आप केस फाइल करेंगे, है ना। So that is the main problem. So यहाँ पे देखो क्या बोला है, the cause of action depending upon the place from where party communicated, interact, operate and transact with one another. उसके आगे इन IT Act section, अब देखो यहाँ पे आपको क्या बोला है, सेक्शन 13 के, सेक्शन 13 के हम लोगों के पास सब सेक्शन है 3 4 5, ठीक है। और ये क्या बता रहे हैं, place of cause of action. So basically place कौन सा होगा कॉज ऑफ एक्शन का, वो डिफाइन करने के लिए यहाँ पे सब सेक्शंस दिए हुए हैं, जिसमें बहुत क्लियरली इंडिकेशन दिए हुए हैं कि कभी हम लोग बोलेंगे कि हाँ प्लेस ऑफ एक्शन जो है वो यही है जहाँ से आपका <coughs> सॉरी कॉज ऑफ एक्शन जो है वो आपका यही प्लेस से हुआ है जहाँ से आप अभी केस फाइल कर सकते हैं, है ना। सो ये हम लोग कभी बता सकते हैं, तो उसका एक डिटेल गाइडलाइन, एक डिटेल स्टेप्स, डिटेल पॉइंट्स आपको दिए हुए हैं इन सेक्शन 30 के सब सेक्शन 3, 4 एंड 5 में। सो यहाँ पे क्या बोला है, save as otherwise agreed to between the originator and addressee.
ओरिजिनेटर मतलब जहाँ से केस ओरिजिनेट हुआ, एड्रेस मतलब जिसको एड्रेस कर रहा है, एंड इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, मैंने एक ईमेल सेंड किया है तो मैं ओरिजिनेटर हूँ, मैंने ईमेल सेंड किया एक्स वाई जी पर्सन को, तो वो एड्रेस ही है। सपोज मैंने ईमेल सेंड किया तोलानी को, सो एड्रेस ही कौन हो गया, तोलानी हो गया। सो, अब यहाँ पे क्या बोला है, मैंने एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को डिस्पैच किया है। अब ओरिजिनेटर का प्लेस क्या है, सपोज वो ओरिजिनेटर का प्लेस है मुंबई, बराबर है, and deem to be received. अब वो जो ईमेल जो रिसीव होगा, लाइक तोलानी कॉलेज है, तो सपोज कि तोलानी कॉलेज के अलग-अलग दूसरे ब्रांचेस भी है, बराबर है। सो सपोज एक तोलानी कॉलेज जो है वो मुंबई में है और दूसरा जो है वो है पुणे में। अब उसका हेड ऑफिस जो है वो सपोज पुणे में है। तो अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, मैंने जो ईमेल सेंड किया है वो मैंने किया है दिल्ली से, बराबर है। तोलानी कॉलेज के दो ब्रांचेस है, एक मुंबई में है, एक पुणे में, और हेड ऑफिस पुणे में है, लेकिन ईमेल एक्सेस हो रहा है मुंबई में। सो अब आप केस कहाँ पे फाइल करेंगे, ओरिजिनेटर जहाँ से है that is from Delhi, जो इंस्टीट्यूशन को आपने दिया है उसके बिजनेस दो साइड पे काम करता है, मुंबई में और पूना में, और उसका हेड ऑफिस पुणे में है, बराबर है। लेकिन आपने जो ईमेल सेंड किया है वो सपोज उसने मुंबई में रीड किया, या फिर आपने सपोज ईमेल सेंड किया था addressing principal of Tolani college, ध्यान से सुनना, दिल्ली से ईमेल आया तोलानी कॉलेज के प्रिंसिपल के लिए। अब वो जो या मैनेजमेंट के लिए, इन इन शॉर्ट तोलानी कॉलेज के लिए आया, बराबर है। अब उनका एक जो कॉलेज है वो मुंबई में है, दूसरा जो कॉलेज है और हेड ऑफिस है वो पूना में है, और जिसने मतलब जो प्रिंसिपल या मैनेजमेंट लेवल पे जो अथॉरिटी है जिसने ये ईमेल एक्सेस किया, वो एक्सेस करने के टाइम पे वो चेन्नई में था, बराबर है, जहाँ पे वो रहते हैं, रेसिडेंस है। तो अब यहाँ पे चार जगह हो गया, दिल्ली जहाँ से ओरिजिनेटर ने ईमेल सेंड किया, अब जिनको एड्रेस किया है, एड्रेस ही के प्लेस ऑफ बिजनेस क्या है, दो है, एक मुंबई है और एक पूना है, और एड्रेस ही का रेसिडेंस जो है वो कौन सा है, चेन्नई है, जहाँ पे ये ईमेल एक्सेस हुआ है या ये डेटा एक्सेस हुआ है। सो अब जुरिस्डिक्शन कहाँ पे लगेगा, देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये आ, हम लोग डिस्कस कर रहे थे बेसिकली कि जो पर्सन है वो दिल्ली से रहता है और जिसने ईमेल सेंड किया है। Then जहाँ पे ईमेल सेंड किया है वो दो प्लेस है, आ, मतलब जो इंस्टीट्यूशन को या जिसको ईमेल सेंड किया है उसके बिजनेस प्लेसेस दो है, मुंबई है और पूना है, बराबर है। और उसमें भी पूना में हेड ऑफिस है। और आ, वो पर्सन ने एक्सेस जो किया वो रेसिडेंस से किया है, मतलब वो रेसिडेंस कहाँ पे है, चेन्नई में, बराबर है। सो अब यहाँ पे चार प्लेसेस हो गए। कॉज ऑफ एक्शन ढूंढना यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। मैंने ईमेल सेंड किया है, अब वो ईमेल हेड ऑफिस से भी एक्सेसिबल है, ऑफिस से भी एक्सेसिबल है और चेन्नई से भी एक्सेसिबल है जहाँ पे उसका घर है। और एक्सेस कहाँ हुआ है, चेन्नई में हुआ है। मैंने एड्रेस किसको किया था, वो इंस्टीट्यूशन को जहाँ पे उसका हेड ऑफिस है या उसका ऑफिस है, that is in Mumbai, लेकिन एक्सेस हुआ है चेन्नई में। तो अब यहाँ पे आप जुरिस्डिक्शन आइडेंटिफाई कहाँ पे करेंगे? अगर यहाँ पे कुछ केस, अगर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, cause of action if arises this transaction, so यहाँ पे देखो क्या बोला, the provision of subsection 2 shall apply on uh, apply notwithstanding that the place where the computer source को uh, computer source is located may be different from the place where the electronic record is deemed to have received. जैसे मैंने क्या बोला, सर्वर है वो सर्वर कहाँ पे है आपका, मेन uh, uh, वो सर्वर सपोज is at, या फिर जो हेड ऑफिस है वो पूना में, लेकिन जो रिकॉर्ड इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड या जो ईमेल एक्सेस हुआ है वो ईमेल कहाँ पे एक्सेस हुआ है, चेन्नई में एक्सेस हुआ है, बराबर है। For the purpose of this section if originator और एड्रेसी, ओरिजिनेटर मतलब जहाँ से ईमेल आया, एड्रेसी मतलब जिसको वो ईमेल आया है, has more than one place of business. क्या बोला, एक प्लेस कौन सा है, मुंबई है, एक प्लेस पूना है, बराबर है। सो उसका प्रिंसिपल प्लेस कौन सा है, पूना है, जहाँ से उसका हेड ऑफिस है और जहाँ से उसका मेन बिजनेस चल रहा है। If originator addressee does not have place of business, his usual place of resident, मतलब अभी अगर उसका ऑनलाइन बिजनेस चल रहा है, जैसे अमेजोन के ऊपर वो प्रोडक्ट बेचता है, तो अभी वो प्रोडक्ट बहुत सारे जगह पे एक्सेस होता है, लेकिन उसका कोई ऑफिस नहीं है, छोटा सा बिजनेस चलता है, तो वो टाइम पे उसका प्लेस ऑफ रेसिडेंस जो है वही प्लेस ऑफ बिजनेस कंसिडर होगा। Getting now usual place of residence in relation to a body corporate means the place where it is registered. तो अभी अगर मुझे नहीं पता है तो मैं क्या करूँगा, यूजुअल प्लेस ऑफ रेसिडेंस मतलब जहाँ से जो उसका जो घर है जहाँ पे उसके सारे बिजनेस कम्युनिकेशन होते हैं वो उसका प्लेस ऑफ बिजनेस कंसिडर होगा और वही टाइम पे वहाँ पे ही हम लोग केस फाइल करेंगे, मतलब एग्जैक्टली वहाँ का ही जुरिस्डिक्शन अप्लाई होगा, वहाँ के कोर्ट के पास हम लोग जाएंगे केस लेके।
सो आई होप, uh, जो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो क्लियर है। From the given provision it is clear that the place of dispatch, place of dispatch of email and receipt of electronic records and the communication can be agreed upon between the interacting parties. However, where there is no agreement, it shall be deemed. अब देखो अगर कोई अग्रीमेंट नहीं है, सो क्या बोला है, शैल बोला है, मतलब that the electronic record has been dispatched at the place where the original, original has his place of business. तो अगर मुझे नहीं पता है कि एग्जैक्टली कहाँ पे अग्रीमेंट नहीं हुआ है और फिर भी अगर केस करना है, सो मैं क्या करूँगा, जो प्लेस पे वो रिसीव हुआ है या जो उसका प्लेस ऑफ बिजनेस है वहाँ पे जाके मैं केस फाइल करूँगा। The law mentioned clearly that the stipulated place of dispatch and receipt of electronic record is not standing with the fact that the place where computer resources located in the different. तो मेरा हेड ऑफिस जो है वो पुणे में है, लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड एक्सेस हुआ है वो चेन्नई में हुआ है, और डिस्पैच कहाँ से हुआ है, दिल्ली से हुआ है, बराबर है। सो अब यहाँ पे आपको क्या बोला है, law clarifies that originator और addressee has more than one place of business. The principle of uh, uh, the principal place of business shall be considered as the place of business, और वहाँ पे जाके केस फाइल करो, छोड़ दो, नहीं समझ में आ रहा है तो उसका original principal place of business जो है, मतलब जहाँ पे हेड ऑफिस है वहाँ पे हम लोग केस फाइल करेंगे, दैट्स इट, ठीक है। या अगर छोटा सा उसका बिजनेस है जिसमें अगर हम लोग देखेंगे कि, अ, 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 लाइक, अ, से कि अगर उसका, अ, अ, कोई बिजनेस हेड ऑफिस नहीं है, घर से ही बिजनेस चल रहा है, तो उसका रेसिडेंशियल प्लेस जो है that is also considered as place of business. Okay, so अभी तक जो मैंने एक्सप्लेन किया, I hope that is. Now as you can see, uh, in the next part, foreign judgments in India. अब क्या होता है, फॉरेन कंपनीज अगर, uh, होता है तो, uh, उनको बहुत बार क्या लगता है कि, uh, इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन कंपनीज जो है वो इनजस्टिस कर रहे हैं उनके साथ में। तो वो टाइम पे हम लोग, uh, उनके जो जजमेंट्स होते हैं ना, उनके कोई केसेस अगर आते हैं तो उनका, उसका डिसीजन जो हम लोग देते हैं ना, तो वो टाइम पे हम लोग रेफरेंस लेते हैं ऑफ सम फॉरेन जजमेंट्स, और उसके बेस के ऊपर हम लोग उनको, अ, अ, बेसिकली, अ, अ, कुछ, अ, अ, डिसीजन प्रोवाइड करेंगे, so that they don't think कि वी, वी आर, अ, पार्शियल और we, we are more bias towards, uh, Indians, और, uh, उनको यहाँ पे बिजनेस करने के लिए सूटेबल प्लेस नहीं है, अ, प्रॉपर बिजनेस कंपटीशन नहीं है, ठीक है। लाइक, uh, आप देखो कि, uh, Delhi Xerox centre versus Oxford ये केस हुआ था।
अब ये केस में क्या है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर जो जेरोक्स सेंटर है, कुछ महालक्ष्मी जेरोक्स सेंटर या ऐसा कुछ है। तो अब आप देखो कि BScIT में हम लोग जब होते हैं ना तो हम लोगों को इतने बड़े कोई बुक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम लोगों के छोटे छोटे बुक्स रहते हैं और बाकी का पूरा हम लोगों का थोड़ा मैथमेटिकल पार्ट होता है जो हम लोग करते हैं। अब जब हम हम लोग अगर दूसरे दूसरे साइड से देखते हैं ना, आर्ट्स वाले होते हैं, लॉ स्टूडेंट होते हैं, तो उनको बहुत अलग अलग बुक्स रिफ़र करने पड़ते हैं। तो उनका पूरा एक जो सब्जेक्ट है ना वो कवर होने के लिए उनको तीन चार अलग अलग रेफरेंस बुक्स की ज़रूरत पड़ती है। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि ये तीन चार जो अलग अलग रेफरेंस बुक्स वो रिफ़र करते हैं वो पूरा उनको नहीं रिक्वायर्ड रहता है। सब सपोज़ कि उनका एक रेफरेंस बुक में से दो चैप्टर्स है, मतलब डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट पेजेस जो है वो एक रेफरेंस बुक में से है, जो हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार पेज की बुक रहेगी उतनी बड़ी में से आप दस परसेंट उसमें से पढ़ रहे हो और दूसरा दस परसेंट कोई दूसरे रेफरेंस बुक से पढ़ रहे हैं और बाकी का दस पंद्रह परसेंट कोई तीसरे रेफरेंस बुक से पढ़ रहा है। तो मेनली अगर आप देखेंगे ना, जो प्रोफेसर्स होते हैं वो भी उनको बताते हैं। अब ये जो स्टूडेंट्स है वो क्या करेंगे, अब आप देखो कि एक एक जो रेफरेंस बुक्स होती है उनका कॉस्ट ढाई हज़ार, तीन हज़ार, फोर थाउजेंड ऐसा होता है। अब मुझे वो पूरा रेफरेंस बुक पढ़ना भी नहीं है, मुझे जितना उसमें आ, मेरा सिलेबस से लिंक्ड है, मेरे काम का है, उतना ही पढ़ना है। तो मुझे सिर्फ उसमें से अगर दस परसेंट ही पढ़ना है तो उसके लिए मैं पूरा बुक थ्री थाउजेंड का या फोर थाउजेंड का अगर होगा तो मैं पूरा क्यों परचेस करूँ। और ऐसा मेरा एक सब्जेक्ट में ऐसे चार पांच रेफरेंस बुक है और ऐसे मेरे पास पाँच छः सब्जेक्ट है। तो अगर मैं जितना कॉलेज में फ़ी भर रहा हूँ, फीस भर रहा हूँ, उससे ज़्यादा तो मेरा ये रेफरेंस बुक पे आ, हर सेमेस्टर में खर्चा हो जाएगा अगर मैं उसको परचेस करने जाऊँ तो। तो इसके लिए मेनली क्या होता है कि वो लोग स्टूडेंट्स जो है ना वो जेरोक्स वाले के पास जाते हैं और वहाँ पे वो जेरोक्स निकाल लेते हैं उसका। ओके कि ओके ये ये रेफरेंस बुक में से मुझे इतना पेजेस चाहिए, ये रेफरेंस बुक में से इतना पेजेस चाहिए। अब आ, हम लोग के कॉलेज में एक सपोज लॉ कॉलेज है, एलएलबी है। अब उनके जो एफवाई के स्टूडेंट्स रहेंगे या एसवाई के रहेंगे तो अब उनको एक ही प्रोफेसर पढ़ा रहे हैं पूरे क्लास को। तो एक ही प्रोफेसर ने अगर बोला है कि ओके ये चार रेफरेंस बुक में से पहले इसमें से सिक्सटी पेजेस है, दूसरे इसमें से सेवेंटी पेजेस है, थर्ड इसमें से फिफ्टी पेजेस है, तो वो फिक्स नंबर ऑफ पेजेस ही है। अब सारे स्टूडेंट अगर वन बाय वन जाएंगे और वो वन बाय वन अगर अपना वो सेम बुक लेके जाएंगे और हर बार जो जेरोक्स वाला है वो उनको उतने पेज जेरोक्स करके देता है तो उसका टाइम वेस्ट हो रहा है, स्टूडेंट्स का भी वेस्ट हो रहा है। तो जेरोक्स वाले क्या करता है, वो एक बार में ही स्टूडेंट्स के पास से, जैसे कोई सीआर है सपोज, तो सीआर जो है वो जेरोक्स वाले को बोल देगा कि ओके ये हम लोगों का फर्स्ट रेफरेंस बुक में से ये वाला पार्ट है, सेकंड में से ये वाला पार्ट है, सो टोटल इतने जेरोक्स हुए। अब जो भी कोई S Y L L B का स्टूडेंट आएगा उनको आप ये ये जेरोक्स दे दो फॉर दिस सब्जेक्ट. तो अलग अलग रेफरेंस बुक की ज़रूरत नहीं, एक ही बार में हम लोगों ने थोड़े कॉपीज़ निकाल के रखे, आप वहाँ पे जाओ डायरेक्टली वो जेरोक्स परचेस कर लो, आपका भी टाइम बच गया, जेरोक्स वाले का भी बच गया। तो मतलब जेरोक्स वाले ने बाय डिफ़ॉल्ट उतने जेरोक्स निकाल के रखे। या आप देखो कि B M M B M S में बहुत बार स्टूडेंट्स जो है वो ऐसे ही करते हैं, उनका जेरोक्स वाले के साथ डायरेक्टली टाई अप होता है कि उनको पता है कि ओके अगर S Y B M M का ये सब्जेक्ट का अगर कोई जेरोक्स लेने को आया तो इतना सेट ऑफ जेरोक्स जो है वो उसको दे देना है। ये सेम चीज़ दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी चल रहा था। आर्ट्स लॉ के और जो स्टूडेंट्स होते हैं, सी ए के कोई स्टूडेंट्स होते हैं, तो उनके लिए वो फिक्स नंबर ऑफ जेरोक्स जो है वो जेरोक्स वाला निकाल के रखता था। तो सपोज कि कोई अलग अलग जो फॉरेन ऑथर्स के बुक है उसमें से सर्टन पेजेस वो रेडी करके रखता था सो that students को तकलीफ ना हो। अब ये खुद से तो कर नहीं रहा था, लाइब्रेरी में से स्टूडेंट्स बुक लेके आते थे और उन, उसके पास बार बार कराते थे, तो उस इंस्टेड ऑफ that xerox वाले ने क्या किया, अपने पास पहले से वो जेरोक्स रखने लगा। अब ऑक्सफोर्ड को ये पता चला तो ऑक्सफोर्ड ने क्या किया, वो जो जेरोक्स सेंटर है उसके ऊपर केस कर दिया। केस क्या आएगा कि आप कॉपीराइट वायलेशन हो गया, आपके पास जो बुक के जेरोक्स है उसके आपके पास ऑफिशियल राइट्स नहीं है और फिर भी आप उसका जेरोक्स बना बना के लोगों में बांट रहे हो, बेच रहे हो, सो कॉपीराइट वायलेशन आ गया, बराबर है। और ऑथर के पास से आपने परमिशन नहीं लिया, आपके पास परमिशन है ही नहीं और फिर भी आप ये बांट रहे हो, तो क्या हो गया, पायरेसी हो गया इन शॉर्ट। तो ये केस हुआ। अब ये जब केस चलता है 2012 में इसके बाद में कुछ तो ये चालू होता है केस, 2013 या ऐसा कुछ, I don't exactly remember the year. तो वो वहाँ से वो चालू होता है केस और वो केस जो है वो चलते जा रहा है, चलते जा रहा है। एंड now जब जेरोक्स वाले के ऊपर केस होता है तो जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर्स रहते हैं वो भी जेरोक्स सेंटर के सपोर्ट में आते हैं कि उसने अलग से कोई बुक के जेरोक्स नहीं बनाया, हम लोगों ने स्टूडेंट्स को जो बोले थे तो वो स्टूडेंट्स ने जो बार बार वो जेरोक्स लेने जा रहे थे तो जेरोक्स सेंटर ने क्या किया, वो सेट उतना बना के रेडी रख रहा था सो that उसका और स्टूडेंट का दोनों का टाइम बचे और काम फटाफट हो जाए। तो इसमें जेरोक्स सेंटर का कोई मिस्टेक नहीं है, लोगों ने जो असाइन किया था वो है। अब यहाँ पे ऑक्सफोर्ड जब कोर्ट में जाता है, दिल्ली हाई कोर्ट में ये जो केस चल रहा है वो टाइम पे अगर दिल्ली हाई कोर्ट अगर डायरेक्टली जैसे mumbai university sorry Delhi university के प्रोफेसर्स एंड स्टूडेंट्स जेरोक्स वाले के फेवर में खड़े थे, अगर दिल्ली दिल्ली हाई कोर्ट भी अगर डायरेक्टली जेरोक्स वाले के फेवर में अगर केस सुना देगा तो ऑक्सफोर्ड एंड अदर पब्लिकेशंस जो international publication they will find कि India is biased towards towards them और वो अपना बुक नए नए जो कोई उनके बुक आएँगे पब्लिकेशंस आएँगे, वो इंडिया में नहीं भेजेंगे। और उससे अपने स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। डेवलपमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे हम लोगों को पब्लिकेशन ना भी मिले तो हम लोग गूगल से वो चीज़ें सीख सकते हैं, लेकिन जो आर्ट्स या फिर जो लॉ स्टूडेंट्स या ऐसे कोई सीए के स्टूडेंट्स या कुछ रहते हैं तो उनके लिए ज़रूरी रहता है कि कोई स्पेसिफिक रेफरेंस बुक उनको पढ़ने को मिले, because वो सारी चीज़ें उनको गूगल पे नहीं मिलते। So for a better purpose it is very much necessary that they should have such such reference books with them. अब अगर ऑक्सफोर्ड के अगेंस्ट अगर के, केस जाता है तो वो और बाकी के जो पब्लिकेशंस हैं, ऐसा हो सकता है कि वो अपने बुक्स इंडिया में भेजना बंद कर दे। ये बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट चल रहा था। और दूसरा वर्ल्ड में इंडिया का इमेज भी ऐसा क्रिएट हो जाएगा कि सबसे पहले तो वो पायरेसी करते हैं, बराबर है, कॉपीराइट वायलेशन करते हैं, और हम लोग केस करते हैं तो भी वो अपने लोगों के फेवर में ही वापस जजमेंट देते हैं। सो यहाँ पे ये केस जो है ना वो बहुत टाइम चलता है और उसके बाद में जो फाइनली दिल्ली हाई कोर्ट जो है ना वो जजमेंट जो पास करता है, ध्यान से सुनो, दिल्ली हाई कोर्ट जजमेंट क्या पास कर रहा है, उन्होंने यूएस में 2010 में सिमिलर केस हुआ था उसका रेफरेंस लिया। तो यूएस में 2010 में एक केस जो हुआ था उसमें भी एक पब्लिकेशन ने दूसरे किसी के ऊपर सेम वे में केस डाला था कि आपके पास मेरा बुक के कॉपीराइट्स नहीं है, अथॉरिटी नहीं है उसको कॉपी करने का, और आप उसको कॉपी कर रहे हो, बराबर है, और उसको आप उसको रीजनरेट कर रहे हो, इन शॉर्ट मतलब पायरेसी हो रहा है या कॉपीराइट वायलेशन हो रहा है। अब वो टाइम पे यूएस हाई कोर्ट ने सर्टन यूएस का जो कोर्ट था उसने सर्टन डिसीजंस दिए थे, वो ही सेम रेफरेंस लेके दिल्ली हाई कोर्ट ने जजमेंट सुना है। अब दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट क्या था ये सुनो आप ध्यान से, तो आपको आगे के जो हम लोग कुछ चीज़ पढ़ेंगे वो क्लियरली समझ में आएगा। सो दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या बोला, first thing, in world of technology we can not expect students to sit in library and note down all the points. तो अगर मेरे पास स्मार्टफोन है तो अगर जेरोक्स वाला अगर जेरोक्स नहीं भी निकालेगा तो मैं क्या करूँगा, मेरे पास ये स्कैनर है मोबाइल में, पीडीएफ स्कैनर्स मतलब बुक के स्कैनर्स है, तो जैसे यहाँ पे हम लोगों ने ये स्कैन किया हुआ है वैसे मैं स्कैन करके ले लूँगा।
First this thing. Second चीज़ कि आप अब वो किसी ने अगर फ़ोटो ले लिया तो उसके ऊपर तो आप रोक नहीं सकते हो। आप चलो जेरोक्स वाले के ऊपर आपने केस कर दिया, लेकिन ये सेम चीज़ अगर आप देखेंगे तो लोग फ़ोटो तो ले ही रहे, तो वहाँ पे भी रीजनरेट ही हो रहा है। अब <clears throat> book अगर आपने कोई लिखा है तो उसके ऊपर आपके नेचुरल राइट्स नहीं है। गेटिंग नेचुरल राइट्स का मतलब क्या हो गया कि आपके पास उसके आ, आ, कोई ऐसे राइट्स नहीं है कि वो आपको जन्म सिद्ध अधिकार जैसे बोलते हैं ना कि हाँ बर्थ से ही आपको फंडामेंटल राइट्स जैसे मिलते हैं। फंडामेंटल राइट्स मतलब right to follow your religion, बराबर है, right to speech etcetera etcetera. तो ये जो है ये आपके फंडामेंटल राइट्स, मतलब जैसे आप बर्थ होगा उसके साथ में आपको ये राइट्स मिल जाएंगे और कोई भी ये राइट्स को वायलेट नहीं कर सकता। तो वो जो नेचुरल राइट्स मिलते हैं, कॉपीराइट्स जो है those are not a natural rights. So as and when required, अगर कोई आपके पूरे बुक में से कुछ पार्ट अगर रीजनरेट कर रहा है तो वो टाइम पे we can not expect और we can not ask that person <clears throat> कि अगर उसको आपके हज़ार पेज के बुक में से अगर दस पेज चाहिए तो we can not ask that person to go and purchase that book, because आपको अगर, अगर आप उसका फ़ोटो लोगे या जेरोक्स लोगे then that calls for a violation of a copyright और अ पायरेसी, आपके ऊपर केस हो सकता है। तो अभी हर अगर दस पेज के लिए अगर हर कोई अगर रेफरेंस बुक परचेस करने लगा तो you can just imagine कि एजुकेशन जो ऑलरेडी कॉस्टली है वो इतना कितना कॉस्टली हो जाएगा। Everyone can not afford it, right? तो बहुत सारे लोग तो फिर अवॉइड ही कर देंगे कि पढ़ना ही नहीं है उसमें से। सो बेसिकली कोर्ट ने, यूएस कोर्ट ने क्या रूल बनाया था कि if someone रीजनरेट्स, ध्यान से सुनो, if someone regenerates ten percent or less from any book or a reference book, any material in short we can say, if someone regenerates ten or less than ten percent from any material or a reference book, then that should not be considered as a copyright violation. ये यूएस कोर्ट का डिसीजन था 2010 का कि आप कोई एक बुक में से 10% या उससे कम चीज़ अगर रीजनरेट कर रहे हो, अब वो मोबाइल में फ़ोटो लेके कैम स्कैनर यूज़ करके या फिर आप जेरोक्स लेके कर रहे हो, then उसको हम लोग कॉपीराइट वायलेशन कंसिडर नहीं करेंगे, because हर एक को आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो जाके जेरोक्स ले उसका वो चीज़ का, because हर एक के लिए ये पॉसिबल नहीं होगा। सो अगर हर किसी के लिए अगर ये पॉसिबल नहीं है, मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मेनली आपको आपके पास कोई एक हार्ड एंड कोर डिसीजन होना चाहिए कि आप वो चीज़ का जेरोक्स क्यों ले रहे हैं, या फिर हम लोग हर किसी को फोर्स नहीं करते कि आप जाके वो रेफरेंस बुक ही परचेस करो जो इतना कॉस्टली है।
तो इसके लिए 10% का लिमिट रखा है। 10% से अगर कम है, आपने जो भी पेजेस रीजनरेट किए, जेरोक्स लिए है या जो भी है, तो वो टाइम पे it should not be considered as copyright violation. और Delhi Xerox Centre versus Oxford case के अंदर भी यही हुआ है कि जेरोक्स सेंटर वाले ने जो भी रेफरेंस बुक्स के जेरोक्स निकाले थे और उसमें जो टोटल नंबर ऑफ पेजेस थे वो सारे were less than 10% of the total pages which is present in that reference book, and hence Delhi Xerox Centre जो है वो केस जीत गया against Oxford. I hope this is very clear to everyone. ठीक है, जल्दी से नोट कर लेना क्या बोला मैंने। If someone regenerates 10% or less than 10% from any book or a reference book, then it should not be considered as copyright violation. I hope this is very clear. And, uh, इसको हम लोग क्या रखेंगे, with reference to, with reference to judgment, with reference to judgment कैसे लिखेंगे हम लोग लॉ टर्म में, ये जो ऊपर स्टेटमेंट लिखा और नीचे लिखेंगे with respect to judgment given by Delhi High Court, with respect to judgment given by Delhi High Court in, in Delhi Xerox Centre versus Oxford publication, Delhi Xerox Centre versus Oxford publication. So उसमें हम लोगों ने ये दिया है और वो दिल्ली हाई कोर्ट ने रेफरेंस किसका लिया, यूएस का लिया, ठीक है। सो यहाँ पे वही बता रहे, देखो foreign judgments in India. So अब फॉरेन जजमेंट्स इंडिया अगर ऐसे ही अगर डिसीजन देने लगा तो आप देखो कि, अ, यहाँ पे हर एक जो, अ, अ, हर एक जो फॉरेन कंपनीज है ना वो सबसे पहले यही ऑब्जेक्शन लेंगे कि you are biased, uh, towards your, uh, uh, nation, towards your public. So वो टाइम पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, as there is an increasing legal dispute between parties in the cyber world, so यहाँ पे कहीं ना कहीं कोई ना कोई लिटिगेशन डिस्प्यूट्स होते ही है। सो वो टाइम पे आपको क्या करना है, foreign judgments in India of Indian courts on foreigner shall assume significance. मतलब आप एक डिसीजन क्या देते हो, Delhi High Court, uh, sorry, uh, Delhi Xerox Centre versus Oxford publication का जो केस है ना वो 2018 तक चला था और वो जब, अ, फाइनली उसका जजमेंट आया था ये न्यूज़ में भी आया था और पूरे वर्ल्ड के जो बाकी के जो पब्लिकेशन हाउसेस थे जो इंडिया में अपने जर्नल्स भेजते थे, अपने, अ, रेफरेंस बुक्स भेजते थे, they are very much into this case कि इसका जजमेंट क्या आता है उसके बेस के ऊपर वो डिसाइड करेंगे कि फ्यूचर में उनको बाकी रेफरेंस बुक्स या जर्नल्स अपने इंडिया में भेजने हैं या नहीं।
अगर यहाँ पे कोई एक पॉइंट पे दिल्ली हाई कोर्ट के से अगर ऐसा प्रूव हो जाता था कि हम लोगों ने बायस्ड जजमेंट अगर दिया है तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता था हम लोगों के जो फ्यूचर जनरेशन है स्टूडेंट्स के उनके लिए, क्योंकि उनको ऐसे कोई फॉरेन जर्नल्स को एक्सेस करने नहीं मिलता था for their studies, for their research. तो दिल्ली हाई कोर्ट को बहुत सोच समझ के, बहुत ध्यान से, बहुत रिसर्च करके ये एक जजमेंट लाना पड़ा जिसमें उन्होंने ये प्रूव किया कि उन्होंने जो जजमेंट दिया है वो बायस्ड नहीं है और उसके लिए उन्होंने फॉरेन जो कुछ केसेस हुए थे उसका रेफरेंस दिया है। रिमेंबर ये बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट था। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, as per civil procedure code section 30, foreign judgment is conclusive on matter directly adjudicated upon between the parties but would have no applicability in India. So US में अगर उन्होंने बोला था कि अगर 10% या उससे ग-, कम, अ, पार्ट अगर आप कोई एक बुक का रीजनरेट करते हो तो वो, वो कॉपीराइट वायलेशन कंसिडर नहीं होगा। इंडिया में उसका लेना देना नहीं था, लेकिन जब सिमिलर टाइप का सिचुएशन अगर इंडिया में क्रिएट होता है तो यहाँ पे भी जब आपके पास कोई ऐसे फॉरेन एंटिटीज या फॉरेन कंपनीज इन्वॉल्व है तो यहाँ पे हम लोग अपने जजमेंट देने के बदले वैसे कुछ जजमेंट का रेफरेंस लेके हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे भी यही हुआ था, वही सेम हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। एंड हेंस यूएस में भी अगर ये सेम रूल अप्लीकेबल है तो हम लोग इंडिया में अगर उसको अप्लाई कर रहे हैं then you can not say that India is biased और इंडियन कोर्ट्स आर बायस्ड और Indian university is biased for their people और for their students. So if it has not been pronounced by the court of competent jurisdiction or it has not been delivered on the merit, बराबर है, ये बेसिक पॉइंट्स है। अब आप ये पढ़ लेना, अ, आपको बेसिक चीज़ समझ में आ जाएगा बहुत सिंपल वे में। Okay, next we have is a place of cause of action in contractual and IPR disputes. IPR disputes क्या होते हैं? आईपीआर डिस्प्यूट्स समझते हैं। सबसे पहले तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि आईपीआर क्या होता है। ओके, um, जस्ट वन, मैंने, uh, वो, uh, एक, uh, बुक, uh, एक अलग से जो नोट्स था वो शेयर किया है ना, did you get that notes, पुराना वाला? हाँ, ओके। सो, uh, आपके पास, uh, आईपीआर cyber Law का पुराना नोट्स ऑलरेडी है। तो अब आई, आईपीआर डिस्प्यूट्स के अंदर है ना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स, या आईपीआर का मतलब होता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। तो ये डिस्प्यूट्स जो होंगे, अ, वो आईपीआर डिस्प्यूट्स, उसके पहले आपको ये समझ में आना चाहिए कि आईपीआर क्या होता है, मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एग्जैक्टली होते क्या है। सो मैं आपके पास एक पीडीएफ आपको क्लियरली समझ में आएगा उससे। So as you can see, In this notes, intellectual property, we have different types of intellectual properties. Okay, कौन से कौन से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होते हैं ये समझते हैं, ध्यान से देखो। This are the types of intellectual property. Like first अगर आप देखेंगे, we have something called as industrial design, geographical indication, trade secrets या फिर protection of undisclosed information. Next is patent, layout design of integrated circuit, trademarks आते हैं, प्लांट वैरायटीज आते हैं और कॉपीराइट एंड रिलेटेड राइट्स। ये नोट करके रखना आप लोग जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो let's start with first type, that is industrial design. So देखो, first, first type of intellectual property, intellectual, intellectual मतलब मैंने कुछ सोचा और वो समय वो सोच के मैंने कुछ यूनिक डिजाइन्स बनाए, मैंने कुछ अच्छे डिजाइन्स, कुछ अच्छे चीज़ें बनाए जो अभी तक अवेलेबल नहीं थे। तो वो टाइम पे ऐसे कुछ डिज़ाइंस या ऐसा कुछ फर्नीचर या मैं कुछ अगर बना रहा हूँ तो उसके ऊपर मेरे राइट्स रहेंगे। इंडस्ट्रियल डिज़ाइन मतलब ऐसा कोई फर्नीचर जो अभी अवेलेबल नहीं था लेकिन मैंने अवेलेबल करा के दिया, सो वो टाइम पे ये जो डिज़ाइन है इसके ऊपर मेरे राइट्स रहेंगे। फॉर एग्जांपल आप देखो कि, अ, अ, मैं, हम लोगों ने कोई एक ऐसा घर बनाया जो एकदम पुराने टाइम में, अ, अ, जो, अ, लोग जो रहते थे, बराबर है, अ, तो वो टाइम पे जैसे एक, अ, गुफा के अंदर, अ, अ, कहीं पे तो हम लोग, अ, घर रहता था, then, अ, वो टाइम पे कुछ, अ, किचन या, अ, बाथरूम कुछ अलग होते थे। तो हम लोगों ने अगर एकदम पुराने टाइम में जैसे अगर कोई लोग रहते हैं वैसे कुछ डिज़ाइंस बनाए जो बहुत यूनिक है आज के टाइम पे, इंटीरियर वाइज बहुत बेस्ट है, तो वो टाइम पे ऐसे चीज़ों के ऊपर इंडस्ट्रियल डिज़ाइंस रहेंगे, मतलब मेरा यूनिक डिज़ाइन है। Then आप देखो कि साड़ी है, अ, और कुछ, अ, प्रोडक्ट जो है वो बहुत सारे जगह के, जैसे मैसूर सिल्क है, तो उसके ऊपर क्या होगा, ये अब देखो ये इंडस्ट्रियल डिज़ाइन है, यूनिक डिज़ाइन है। जैसे हर एक कार का एक यूनिक डिज़ाइन होता है, सो वो, वो डिज़ाइन आप यूज़ नहीं कर सकते। हर एक जो हम लोग स्मार्टफोन यूज़ करते हैं ना, उनके अपने खुद के एक यूनिक डिज़ाइन रहते हैं। कोई दो स्मार्टफोन एग्जैक्ट सेम नहीं मिलेंगे, आपको कुछ ना कुछ उसमें डिफरेंस मिलेगा। So that is what we mean by industrial design. Then उसके बाद आता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ठीक है। अब ये इंडस्ट्रियल डिज़ाइन जो है ना, ये क्या होगा कि कोई एक कंपनी को ही बिलोंग करेगा ये। जैसे मैंने बोला कि हम लोग के पास सपोज सैमसंग फ़ोन है, तो सैमसंग फ़ोन के जो सर्टन डिज़ाइन है ना, they are unique and they belong to one company only. तो वैसे फ़ोन, वैसे, अ, मॉडल्स कोई दूसरा कंपनी एग्जैक्ट उसका कॉपी नहीं कर सकता, because वो राइट्स उनके पास है। सेम वे समझो कि हम लोग के पास तनिष्क, अ, ज्वेलर्स है, तो उनके कोई जो यूनिक, अ, अ, वेडिंग के लिए उन्होंने कोई, अ, अ, ज्वेलर्स, अ, ज्वेलरी बनाया हुआ है यूनिक डिज़ाइंस वाले, तो that belongs to only to Tanishq. तो वैसे कोई ज्वेलरी आप नहीं बना सकते, तो कोई एक स्पेसिफिक कंपनी या इंस्टीट्यूशन को वो डिज़ाइंस बिलोंग करता है जिन्होंने वो डिज़ाइंस बनाए। That's first type.
जियोग्राफिकल इंडिकेशन अब जियोग्राफिकल इंडिकेशन में क्या होता है, कोई एक एरिया है जहाँ पे कोई एक यूनिक चीज़ बन रहा है। जैसे देखो यहाँ पे आपको क्या बोला है, दार्जिलिंग, दार्जिलिंग के अंदर टी प्लांटेशन होता है। तो अब ये दार्जिलिंग में हो रहा है, बराबर है, इसके लिए हम लोग इसको दार्जिलिंग टी बोल रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि वहाँ पे कोई एक कंपनी है जिसके पास पूरा वो असम वाला एरिया है या पूरा दार्जिलिंग वाला एरिया है, वहाँ पे एक से ज़्यादा बहुत सारे लोग जो है वो टी प्लांटेशन या टी का खेती करते रहेंगे, टी फार्मिंग करते रहेंगे। So they all comes under one unique, uh, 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 one unique, uh, we can say a benefit or a protection which is called as geographical indication. मतलब अगर मैं वहाँ पे हूँ, मेरा एक प्लेस वहाँ पे है, मैं वहाँ पे फार्मिंग कर रहा हूँ, then only मैं वहाँ के फार्म किए हुए टी को मैं दार्जिलिंग या असम टी बोल के बेच सकता हूँ। अगर मैं मुंबई में कोई भी एक टी लेके आता हूँ और मैं बोलूँगा कि this is Darjeeling tea, then that is a violation of intellectual property, because मुझे पता नहीं है वो वहाँ का है या नहीं है, मैं लोगों से चीट, चीटिंग कर रहा हूँ, बराबर है। <clears throat> Mysore silk, तो मैसूर में अगर आप जाएंगे तो ये सिल्क प्रोड्यूस करने वाले या सिल्क के साड़ी बनाने वाले आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, बहुत सारे छोटे-छोटे आर्टिसंस रहेंगे जो ऐसे सिल्क के अलग-अलग प्रोडक्ट बनाते रहेंगे। सो वहाँ का ये जो सिल्क है वो फेमस है, तो ये जो प्रोटेक्शन है ना वो कोई एक पूरे एरिया को मिलता है। सो जियोग्राफिकल इंडिकेशन मतलब कोई एक एरिया के कुछ प्रोडक्ट फेमस है तो उनको हम लोग क्या करेंगे, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टाइप का प्रोटेक्शन देंगे, बराबर है। सो यहाँ पे देखो मैसूर सिल्क है तो उसको क्या होगा ये, then, uh, उसके आगे अगर आप देखेंगे सो हम लोग के पास मैसूर के और बहुत सारी चीज़ें हैं, धारवाड़ के पेड़ा है, then Alphonso mango है, तिरुपति लड्डू है, कोल्हापुर चप्पल है, अ, नागपुर, अ, के कुछ चीज़ें रहेंगे, then, अ, जयपुर के एक सर्टन कुछ चीज़ें रहेंगे। तो ये, ये जो है ना, अब देखो यहाँ पे आपको वर्ल्ड लेवल पे क्या बोला है, Canadian whisky is the most famous one. तो कैनेडियन विस्की अगर हम लोगों ने बोला है तो वो मतलब हम लोग क्या बोल रहे हैं, कनाडा, कनाडा कंट्री का कोई एक बहुत फेमस चीज़ है, तो वर्ल्ड में वो बहुत सारे जगह पे डिस्ट्रीब्यूट होते रहेगा। सो मतलब कनाडा के पास अपने जो विस्की है उसके ऊपर उनके पास क्या है, जियोग्राफिकल प्रोटेक्शन है, जीआई है, उनके पास जीआई टैग है, उसका जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग बोलते हैं इसको। जैसे बासमती राइस है तो बासमती राइस जो हम लोगों का, अ, अ, हरियाणा और पंजाब साइड पे बहुत ज़्यादा, अ, इसका फार्मिंग होता है, जो थोड़े ठंडी वाले एरिया है। तो आप देखो कि अभी, अ, बासमती राइस प्रोटेक्शन में एक बहुत ज़्यादा इशू आ रहा था, क्योंकि आधा पंजाब जो है वो इंडिया में, आधा पंजाब जो है वो पाकिस्तान में। तो जो टाइप का खेती यहाँ पे होता है वैसे ही टाइप का बासमती राइस का खेती, अ, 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 पाकिस्तान साइड पे जो पंजाब है वहाँ पे भी होता है। सो अगर, अ, इंडिया अगर जीआई टैग अगर अप्लाई कर देगा अपने राइस के ऊपर, तो वर्ल्ड में, अ, पाकिस्तान अपने राइस को बासमती राइस बोल के, अ, सेल नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके जो प्रोटेक्शन, उसके जो राइट्स है वो इंडिया के पास आ गए। तो अभी यहाँ पे दोनों कंट्री को साथ में मिलके जीआई टैग अप्लाई करना था अपने बासमती राइस के ऊपर, जो पंजाब के बासमती राइस बोल के हम लोग बेचते हैं तो जिसमें आधा पंजाब इंडिया के पास है, आधा पंजाब पाकिस्तान के पास है। सो दोनों साथ में एक प्लेटफॉर्म पे आके जब तक अपने राइस को, बासमती राइस को जीआई टैग नहीं देते, तब तक दोनों में से कोई कंट्री जीआई टैग अप्लाई नहीं कर सकता। और इसका प्रॉब्लम ये हुआ था टू थाउजेंड फाइव से 2010 के बीच में ये इशू चल रहा था कि आ, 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 जो यूएस है वहाँ की एक कंपनी ने राइस राइस टैग राइसमती करके राइस जो है वो वर्ल्ड में सेल करना चालू किया। जो आप समझ लो कि बासमती राइस का जेरोक्स कॉपी था यूएस कंपनी ने, उन्होंने इसके ऊपर जीआई टैग अप्लाई कर दिया। और वो यूएस में फार्मर्स को है ना बहुत बड़े लेवल पे we can say कि उनको बहुत बड़े लेवल पे गवर्नमेंट के साइड से बेनिफिट्स मिलते हैं, बहुत सारे प्रोटेक्शन मिलते हैं। तो अगर इंडिया में अगर कोई फार्मर अगर बासमती राइस बनाता है और उसका अगर कॉस्टिंग सपोज गवर्नमेंट के बेनिफिट सब्सिडी सब मिला के अगर उसको सपोज एक केजी राइस अगर अगर सिक्सटी रुपीज़ में पड़ता है तो यूएस में वो सेम फार्मिंग अगर करेंगे वहाँ के फार्मर तो उनको वो सेम चीज़ जो है वो फोर्टी में पड़ेगा, क्योंकि इतना बेनिफिट्स वहाँ के यूएस गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड करता है। सो क्या हो गया, इंडियन फार्मर्स का, पाकिस्तानी फार्मर्स का बिजनेस जो है वो बहुत बड़े लेवल पे स्पॉइल हो रहा था। और यूएस कंपनी जो है वो वो सेम राइस, मतलब वो सिमिलर टाइप के राइस बहुत बड़े डिमांड में बेच रहे थे और उनके पास जीआई टैग आ गया था, तो वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज जो है ना वो उनके पास पे और ऑर्डर भी दे रहे थे। तो वो टाइम पे यहाँ पे हम लोग के पास कांग्रेस गवर्नमेंट था और वो ये बहुत बड़ा इशू चल रहा था वो टाइम पे 2010 के टाइम पे। तो बाद में फिर जाके हम लोगों ने बासमती राइस के ऊपर जीआई टैग अप्लाई किया यू पाकिस्तान के साथ आ, कुछ ना कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करके दोनों ने एक साथ जीआई टैग अप्लाई कर दिया ऑन this basmati rice. और यूएस की जो राइस टेक कंपनी थी उसके ऊपर भी केस फाइल किया और उन्होंने फिर अपना जो प्रोडक्ट है उसको चेंज कर दिया और वो जो उनके पास जो मेन राइट्स थे वो फिर वहाँ से हट गए, ठीक है। सो वो ये जीआई टैग आ गया। ट्रेड सीक्रेट बहुत सिंपल है, आपने स्टार्टिंग में देखा रहेगा कि जो कोका कोला या पेप्सी का कुछ बॉटल्स आते थे वो इतने रॉयल आते थे और वो टाइम पे ये जो ड्रिंक्स हुआ करता था वो आज के टाइम जैसा नहीं था कि हर दूसरे शॉप पे आपको मिलेगा। ये बहुत रॉयल ड्रिंक हुआ करते थे, जैसे कोई प्रीमियम स्कॉच होता है और उनके कैसे एक बहुत अच्छे से बॉटल होते हैं, वैसे कुछ बॉटल में आपको ऐसे सॉफ्ट ड्रिंक्स मिलते थे, मतलब हर कोई अफोर्ड भी नहीं कर सकता था। तो वो टाइम पे या अभी भी आप देखो कि कोका कोला अगर बनता है उसका टेस्ट कहीं ना कहीं आपको पेप्सी या थम्स अप से अलग मिलेगा। सो वो कैसे बनाते हैं, that is a trade secret. K F C जो चिकन बनाता है, so that is a trade secret. अगर वो डिस्क्लोज हो गया तो उनका बिजनेस स्पॉइल हो सकता है, दस ऐसे दूसरे के एफ सी इंडिया में खड़े हो जाएंगे, बराबर है। रोड पे जैसे हम लोग को वड़ा पाव स्टॉल मिलता है वैसा के एफ सी स्टॉल मिलने लगेगा। सो वो क्या हो गया, उनका बिजनेस स्पॉइल हो गया। सो uh, कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स या कुछ सीक्रेट ट्रिक की वजह से जिनका बिजनेस चलते रहता है तो वो उसको हम लोग ट्रेड सीक्रेट बोलते हैं, बराबर है। अगर मैंने कोई सॉफ्टवेयर बनाया तो उसका जो एल्गोरिदम है, उसका जो मेन लॉजिक है वो क्या हो गया, ट्रेड सीक्रेट हो गया। देन कोई एक यूनिक प्रोडक्ट आपने बनाया जो अभी तक कहीं पिक्चर में नहीं था, उसको हम लोग पेटेंट बोलते हैं, यूनिक आइडियाज़। तो इसके ऊपर क्या होगा, आपको पेटेंट मिलेगा, मतलब आपने कोई एक बहुत यूनिक इनोवेटिव चीज़ बनाया हुआ है, that is a patent, innovative ideas. मतलब अभी तक आपके पास सपोज कि जैसे अभी तक हम लोगों ने यही देखा था कि ओके ग्रेविटी एग्जिस्ट या टाइम ट्रैवल इज पॉसिबल है, ये सिर्फ बुकिश वे में दिया हुआ था, लेकिन वो साइंस के सर्टन रूल्स या लॉ को फॉलो करते हुए आपने उसको प्रूव करके बताया। सो वो आपने प्रूव किया, प्रैक्टिकली कैसे होगा ये आपने बताया, तो उसके ऊपर आपको पेटेंट मिलेगा। सो आप देखो कि कभी-कभी क्या होता है, कोई एक जो प्रोडक्ट होते हैं ना, उसके पार्ट के ऊपर या पूरे प्रोडक्ट के ऊपर आपको पेटेंट मिलता है। जैसे आप देखो कि अगर हम लोगों ने वो जो शोले मूवी था जिसमें जो अमिताभ और धर्मेंद्र एक साइड कार वाला बाइक चलाता है, तो अब सपोज कि अगर मैंने वो साइड कार वाला जो साइड कार जो होता है बाइक में, उसके ऊपर अगर मैंने उसके अंदर अगर मैंने टेलीफोन मोबाइल चार्जर लगा दिया, वाईफाई उसमें ऐड कर दिया, एसी लगा दिया, तो अब जो साइड कार जो है उसके ऊपर मुझे पेटेंट नहीं मिलेगा, वो तो सिंपल है, वो तो बहुत बार आता ही है, लेकिन उसके अंदर जो मैंने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट किया है ना, उसके ऊपर मुझे पेटेंट मिलेगा जो आज तक नहीं था, ठीक है। सो उसको पेटेंट बोलते हैं। देन हम लोगों के जो अलग-अलग आईसीज आते हैं, जैसे हम लोगों के पास सपोज अभी आ, हम लोग के पास आई सेवन प्रोसेसर है, I nine आ गया, तो उसके जो आईसीज होंगे, उसके जो डिज़ाइंस होंगे, वो डिज़ाइंस अगर मार्केट में लीक हो गए तो कोई भी ऐसे प्रोसेसर्स बना सकते हैं। कंपनीज को ऐसे प्रोसेसर्स बनाने में बहुत ज़्यादा डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट होता है। तो ऐसे जो आईसीज बनते हैं उसके ऊपर उनके पास क्या होंगे, आईसी लेआउट डिज़ाइंस के प्रोटेक्शन होंगे, बराबर है। देन ट्रेडमार्क, हर एक कंपनी का अपना खुद का ट्रेडमार्क है, तो आप ऐसे ट्रेडमार्क यूज़ करके अपने प्रोडक्ट बेच नहीं सकते हो, है ना। प्लांट वैरायटी, कोई एक आपने यूनिक ऐसा प्लांट बना दिया, एग्जाम्पल मैं बताता हूँ आपको, जैसे लेज, लेज जो है वो अपने यूनिक पोटैटोज बनाता है चिप्स के लिए, और उसके लिए उनके एक यूनिक सीड्स आते हैं पोटैटो ग्रो करने के, वो आपको, वो पोटैटो आपको नॉर्मल मार्केट में नहीं मिलता है। गुजरात में ये सेम केस हुआ था कि वहाँ के जो फार्मर्स हैं उसमें से बहुत सारे फार्मर्स लेस के लिए पोटैटो ग्रो करते हैं। तो एक फार्मर ने अपने कोई फ्रेंड रहेगा उसके पास से थोड़े से सीड्स ले लिए लेस पोटैटो वाले, और उसने वो फार्म किए, पोटैटो ग्रो किया और वो मार्केट में बेचने जा रहा था। कंपनी को पता चला, कंपनी ने उसके ऊपर एक करोड़ का केस फाइल कर दिया कि आपने हम लोगों का प्लांट वैरायटी मिसयूज़ किया है। देन लेस कंपनी का बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो गया, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक पे कैंपेन चलने लगे कि uh, ये कंपनी इतना इनसेंसिबल है, एक फार्मर जिनके पास ज़्यादा पैसा भी नहीं है, जो साल के डेढ़ दो लाख मुश्किल से कमाते हैं, आप इतना बड़ा कंपनी इतना मच्योर होके आपने ऐसा बच्चे जैसा चीज़ किया कि वो फार्मर जो ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है उसको कुछ पता भी नहीं है कि प्लांट राइट्स, प्लांट वैरायटी के ऊपर राइट्स कैसे होते हैं, लीगल अग्रीमेंट्स के बारे में पता नहीं है, और एक कंपनी एक करोड़ का फ़ाइन मार रही है, तो वो बहुत ज़्यादा उनके इमेज के ऊपर आ गया, उनका इमेज स्पॉइल हो रहा था। तो फिर लेज ने फार्मर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि ओके अभी से आप वो जो भी आपके आपने पोटैटो ग्रो किए हम लोग के सीड्स यूज़ करके, वो हम लोग को अगर आप सेल कर रहे हो और आगे से अगर आप वो पोटैटो ग्रो करोगे तो हम लोग को ही आप सेल करोगे। ये कंडीशन अगर आपको मजबूर, अगर if you agree with this condition then हम लोग केस वापस लेते हैं। तो केस वापस ले लिया और वो आपको एक एग्जाम्पल है प्लांट वैरायटीज़ का। Okay, then copyright of course we as we all know, photos के ऊपर, इमेजेस के ऊपर, वीडियोस के ऊपर, मूवी जो होते हैं, सॉन्ग्स होते हैं, हर किसी के ऊपर किसी ना किसी के कॉपीराइट होता है। So this are the types of intellectual properties. I hope this is very clear to everyone. Yes, you can just note it down, this type of intellectual property. We have all this type of intellectual property. Okay, so this is clear to everyone. So यहाँ पे अभी देखो आपको क्या बोला है, uh, cause of action in contractual and IPR dispute. मतलब कॉज ऑफ एक्शन जो है वो यहाँ पे भी आ सकता है, किसमें, आईपीआर डिस्प्यूट में। तो हम लोगों ने जो अलग-अलग टाइप के आईपीआर पढ़े, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पढ़े, उसका डिस्ट्रीब्यूशन में, उसका जो कहीं पे कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उसमें कहीं ना कहीं कोई डिस्प्यूट आ रहा है, तो उसको हम लोग कैसे हैंडल करेंगे अभी, वो अभी आगे का हम लोग का टॉपिक है। सो मेक श्योर कि आपके पास डिटेल कौन से कौन से टाइप्स के आईपीआर रहेंगे, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रहेंगे, उसका डिटेल हो आपके पास। एज you can see, यहाँ पे हम लोग के पास अलग-अलग टाइप के आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज हम लोगों ने पढ़ ली है, और उसके सामने यहाँ पे अगर आप देखेंगे वी हैव दिस 4.6 वाला टॉपिक, जहाँ पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, place of cause of action in contractual. मतलब अभी क्या है आपके पास, आपके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के कॉन्ट्रैक्ट है। जैसे आप कोई एक मूवी का आपके पास कॉन्ट्रैक्ट है, तो कॉपीराइट से इन शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट है मतलब। जैसे आप देखो कि अगर सिनेमा हाउसेज है, I P R, P V R, sorry P V R, then हम लोग के पास सिनेमैक्स या ऐसा कुछ भी है, तो उनके पास वो जो मूवी है that is an intellectual property, और वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का उनके पास मेनली क्या होगा, उनके पास राइट्स रहेंगे, कॉपीराइट्स रहेंगे, तभी वो मूवी को अपने थिएटर में रिलीज कर सकते हैं। I hope this is clear what I am trying to say. So ये एक पैटर्न होगा। दूसरा अगर कोई एक कंपनी अगर मेडिसिन जैसे आप देखो कि कोविड के जो डोजेस बन रहे हैं तो जो कंपनी ये डोजेस को मैन्युफैक्चर कर रहा है, उसने जो कंपनी ने ये डोजेस बनाए, जो मेडिकल कंपनी ने, उसने फिर ये मेडिसिन के multiple doses thousands crores of doses बनाने को कोई तो एक कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया तो वो company again it's in a contract with some X Y Z other company जिसके पास से वो वो मेडिसिन के डिटेल्स लेंगे और उसके बेस के ऊपर मल्टीपल डोजेस बनाएँगे। ठीक है? सो वो टाइम पे भी आईपीआर वाला जो ये जो पॉइंट पिक्चर में आता है। सेम वे अगर हम लोग ट्रेडमार्क की बात करते हैं, आप देखो कि अगर आ, आ, कोई एक फेसबुक है, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, ये सबके लिए ट्रेडमार्क, ट्रेड मतलब ट्रेड करने का मार्क, ट्रेडिंग मतलब बाइंग और सेलिंग ऑफ गुड्स और सर्विसेज। ठीक है। सो अब देखो फिजिकल वर्ल्ड में तो हम लोग कोई एक, जैसे अगर मैं सपोज अमूल है तो अमूल दूध है, बटर है, सो वो टाइम पे आपके पास वहाँ पे वो प्रोडक्ट के ऊपर ट्रेडमार्क होता है, जिससे आपको पता चलता है कि this product belongs to particular brand. लेकिन जब अगर वर्चुअल प्रोडक्ट्स अगर होता है तो वहाँ पे हम लोग जो ट्रेडमार्क प्रोवाइड करते हैं ना, तो वो ट्रेडमार्क अप्लाई किस पे हो रहा है, फिजिकल प्रोडक्ट पे नहीं, वर्चुअल प्रोडक्ट पे। जैसे जियो है, सो जियो आपको फिजिकल प्रोडक्ट नहीं प्रोवाइड कर रहा है, वो आपको क्या कर रहा है, वर्चुअल सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, फोर जी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, और उसके अगेंस्ट दे है they they are using their one trademark. Same way Facebook, तो वो जो फेसबुक डॉट कॉम जो डोमेन है ना, that is a trademark for Facebook, because हम लोग को अगर फेसबुक से कुछ काम है तो हम लोग फेसबुक के फिजिकल ऑफिस में नहीं जाते हैं, गूगल पे अगर कुछ काम है तो गूगल के ऑफिस में नहीं जाते, गूगल के साथ अगर डिस्प्यूट है तो हम लोग वहाँ पे नहीं जाते, हम लोग कहाँ पे जाते हैं, गूगल डॉट कॉम, उसके अलग से हेल्प सेंटर्स रहेंगे, सपोर्ट सेंटर्स रहेंगे, डिस्प्यूट्स वाले कुछ मैकेनिज्म्स रहेंगे, वहाँ पे जाएँगे हम लोग। सो it means कि जो कंपनीज अपने बिजनेस चला रहे हैं उनके लिए उनके जो डोमेन्स होते हैं that is a trademark. तो अगर मैं जैसे गूगल डॉट कॉम है, सो मैं अगर बनाता हूँ गूगल इंडिया डॉट कॉम, तो वो क्या हो गया, that is the violation of their intellectual property, that is trademark. मैं वो ट्रेडमार्क मिसयूज करके अपने बेनिफिट के लिए यूज़ कर रहा हूँ। अमेजोन है तो अगर मैं वहाँ पे लिखता हूँ अमेजोन इंडिया डॉट कॉम, तो वो क्या होगा, that is the violation of copy, that is a violation of trademark. मैं अमेजोन का ब्रांड, उसका नेम, उसका रेपुटेशन यूज़ करके अपने प्रोडक्ट सेल करने की ट्राई कर रहा हूँ। ठीक है, सो ये सर्टन टाइप्स के डिस्प्यूट्स आते हैं हम लोग जब पिक्चर में अगर बात करें। सो सो यहाँ पे आपको देखो क्या बोला है, there are many contractual and IPR disputes which are dominating the litigation directly और indirectly in connection with the internet and e commerce. So mainly आपको ये सारे प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट होते हैं, जब हम लोग ऑनलाइन बिजनेस की बात करते हैं। सो, यहाँ पे आपको देखना है कि कॉज ऑफ एक्शन जो है वो रेलिवेंट है या नहीं है।
बराबर है। और उसके लिए आपको हर एक नेटिजन्स, जैसे सिटीजन्स होते हैं वैसे इंटरनेट पे जो जो लोग रहते हैं उनको नेटिजन्स बोलते हैं। तो वो नेटिजन्स जो है वो अपना कोई ना कोई एक बिजनेस चला रहे हैं। अब सम, समझो कि हम लोग अमेज़न पे अपना बिजनेस चला रहे हैं और वहाँ पे मैं अगर जी शॉक के फर्स्ट कॉपी अगर बेच रहा हूँ, so that is the piracy. तो वो टाइम पे जी शॉक जो है वो मेरे ऊपर केस नहीं करेगा, वो अमेज़न पे केस करेगा कि उसके प्लेटफॉर्म के ऊपर जी शॉक के पायरेटेड कॉपीज बीच बिक रहे हैं। सो कॉज ऑफ एक्शन क्या हो गया? Piracy, that is a cause of action. मतलब आपने किसी के, मतलब जी शॉक के वॉचेस जो आते हैं उसके डिज़ाइंस जो रहता है ना वो यूनिक रहता है। So they have industrial design rights on their watch का जो डिज़ाइन है उसके ऊपर। At same point of time आपने वो वॉच के ऊपर वापस जी शॉक भी लिखा है, मतलब आपने उसका ट्रेडमार्क भी मिसयूज़ किया। सो, दो आईपीआर वायलेशन हो गए। सबसे पहले तो उनका इंडस्ट्रियल डिज़ाइन, उनके जो वॉच है वैसे ही सेम डिज़ाइंस आपने कॉपी करने का ट्राई किया, प्लस आपने उसका ब्रांड नेम, उनका कंपनी का नेम या उसका जो ट्रेडमार्क है, आइकन है, लोगो है, वो भी आपने यूज़ किया। So there are multiple violation of intellectual property. So G Shock can file case against Amazon, और अमेजॉन फिर देखेगा कि कहाँ किसके थ्रू वो केस फाइल हुआ है और हम लोग कौन से मर्चेंट्स है जो ऐसे कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो फिर वो उनके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। सो, यहाँ पे क्या बोला है, in contract not each and every place is connected and that would have a jurisdiction. For example, the contract is executed in Mumbai and the performance of the same should be done in Mumbai, but the respondent executed the bank guarantee in Delhi and transmitted to a Mumbai for performance contract. So अब परफॉर्मेंस की बात क्या कर रहे हैं हम लोग, सपोज कि यहाँ पे हम लोग जो ड्रामा या कुछ परफॉर्म करने वाले हैं वो कि कोई कोई दूसरे का है और वो ड्रामा सेम परफॉर्म करने के हम लोग के पास कॉपीराइट्स नहीं है, और आपने बुक माई शो पे वो ड्रामा के टिकट्स जो है वो सबके पास सबको सेल किया आपने, और जिसका वो ड्रामा है उसके पास से कॉपीराइट्स लिए बिना अगर आप वो ड्रामा रिक्रिएट कर रहे हैं, then they can take action, they can file a case against you with respect to violation of intellectual property rights, that is copyrights. आपके पास वो ड्रामा को कॉपी करके रीजनरेट करने के राइट्स नहीं है, ठीक है, वो सेम चीज़ यहाँ पे चलता है। Then a suit was filed by a respondent in Delhi High Court. अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, वापस सेम ही आपको बता रहा है। दिल्ली हाई कोर्ट में एक केस फाइल होता है for perpetual injunction against appellate. Appellate मतलब एक छोटा सा जो बॉडी रहता है एक्सपर्ट पैनल का जो डिसीजन देते हैं, फ्रॉम एनफोर्सिंग बैंक गारंटी, मतलब कंपलसरी आपको बैंक गारंटी देना पड़ेगा कुछ अमाउंट जो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट में आ रहे हो तो। अगर फ्यूचर में अगर आपने वो कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक किया तो हम लोग के पास क्या गारंटी है कि आप वो कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक नहीं करेंगे। अगर वो कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक होता है तो आ, कुछ पेनल्टी आपको लगना चाहिए, कोई आप गारंटी दे के रखोगे तभी तो वो डर रहेगा ना कि अगर मैंने वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा तो जो गारंटी के मैंने दस करोड़ पंद्रह करोड़ या एक करोड़ दिया है वो मेरा नहीं मिलेगा मुझे।
The court held that mere execution of bank guarantee in Delhi would not give rise to a cause of action in Delhi. So अगर कोई एक चीज़ हुआ, बैंक गारंटी आपने ज़बरदस्ती किसी के पास लिया है, लेकिन एक्चुअल बिजनेस जो हो रहा है वो सपोज एमपी बिहार में हो रहा है, सो टाइम पे Delhi does not comes in a picture because just bank guarantee यहाँ से दिया आपने। वैसे ही ट्रेडमार्क इन्फ्रिंजमेंट आता है, ट्रेडमार्क इन्फ्रिंजमेंट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया जी शॉक वाला एग्जाम्पल। सो वो टाइम पे हम लोग कहाँ पे केस फाइल करेंगे वो आएगा, है ना। सो वैसे ही कॉपीराइट एक्ट के भी अगर आप देखोगे यहाँ पे, सो कोई एक सॉन्ग है या कोई एक कार्टून है, जैसे आप देखो कि हम लोग शिनचैन या और कोई सर्टन कार्टून देखते हैं, सो अगर वो वो सिमिलर टाइप के कार्टून या कैरेक्टर कोई अगर रीजनरेट कर रहा है या उसके रिलेटेड कोई टॉयज बेच रहा है, तो वो टाइम पे क्या होगा, again that is the violation, because आपके पास वो कैरेक्टर को कॉपी करने का, उसके ऐसे मल्टीपल जो कैरेक्टर्स टॉयज बनाने का आपके पास राइट्स नहीं है, ठीक है। सो वो टाइम पे that is the violation of Copyright Act. I hope this is very clear. So ये हो गया। नेक्स्ट टाइम से हम लोग 4.7 वाला जो टॉपिक है वो स्टार्ट करेंगे। अभी तक मैंने जो भी आपको एक्सप्लेन किया, I hope that is very clear to everyone. कुछ डाउट्स है तो पूछो अभी।